नमस्कार और आप सभी का तहे दिल से स्वागत है rankers gurukul यूट्यूब चैनल पर। मैं राधिका गुप्ता और जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि आपके लिए रेलवे में सामान्य विज्ञान की ये सीरीज जिसे हम जीएस एक्सप्रेस के नाम से जानते हैं, ये आपकी हो चुकी है शुरू। और इस बार किस प्रकार से हमें लेना है रेलवे में सिलेक्शन, ये सभी चीज़ें आप लोगों के लिए यहाँ पर आपको डेली सुबह 11 बजे कराई जाएंगी। तो सभी आ गए हैं, सभी को राम राम, सभी को नमस्कार। और अपने हर दोस्त यार भाई बंधु तक क्लास को जल्दी से एक बार पहुंचा दो, क्योंकि आज हम करने वाले हैं आपके रेलवे में विज्ञान के पोर्शन को कवर की कैसे पढ़ेंगे और क्या कुछ आप लोग के लिए रहेगा। और आज का ये जो सेशन है ये बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज से शुरू हो रहा है आप लोगों के लिए rpf के लिए। और खास तौर पर बात करें कि मैम इस साल वैकेंसी ज़रूर आनी है और अभी हम अपनी तैयारी को अगर नहीं शुरू करें तो शायद वक्त हमारा बाद में निकल जाए और फिर हम शक्ल देखते रहें कि भाई पता भी नहीं चला और कब हमारा एग्जाम आ गया। तैयारी के लिए सिर्फ सोचते रह गए कि पढ़ेंगे, शुरू करेंगे। तो सभी आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं आपके बायोलॉजी के पोर्शन में कि कैसे कवर करना है और क्या-क्या खास आप लोग के लिए रहने वाला है। देखिए, मैं भी ये बात जानती हूँ कि आप में से बहुत स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो पिछले 2018 के बाद इस इंतज़ार में ही बैठे हैं कि मैम कब भर्ती आएगी, चाहे वो एनटीपीसी हो, चाहे ग्रुप डी हो, चाहे एएलपी हो या जेई की हो, आप सब इस इंतज़ार में हो कि कब देखने को मिलेगा। एक बीच में छोटी सी पोस्ट टीटीई की भी बोल दी गई थी, लेकिन एग्जाम का कोई अता पता नहीं था। पर आज के हम अपने इस सेशन को जो rpf के लिए तैयार कर रहे हैं, ये मैं आपको यहाँ पर क्लियरली बता दूं कि आपके इस जनवरी महीने में पूरी संभावना है कि आपको ये वैकेंसी देखने को मिले और पद भी इसमें बढ़ सकते हैं। तो आप सभी के लिए काफ़ी सारे सेशंस हम ऑलरेडी लेकर आ चुके हैं, जिसमें स्ट्रैटेजी भी हमने समझी थी कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या एग्जाम का पैटर्न रहेगा और कैसे तैयारी करनी है। तो आज के इस सेशन में हम आपको बेसिकली साइंस में जो आपकी rpf की जीएस एक्सप्रेस आई है, आपके आने वाले कांस्टेबल एसआई दोनों की भर्तियों के लिए कैसे तैयारी करनी है, चाहे 10वीं का एलिजिबिलिटी हो या आप लोग के लिए जो एसआई में मांगी है ग्रेजुएशन की, उसकी पूरी तैयारी तुम्हें अब से रोज सुबह 11 बजे यहाँ पर कराई जाएगी। मतलब इस जीएस में 50 नंबर के सवाल आने वाले हैं और मैम हम चाहे हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, ये सारे ही सब्जेक्ट्स को कवर करेंगे। रही बात विज्ञान की, तो आपके साइंस के पोर्शन को यहाँ पर हम कवर कराएंगे, यानी कि आपकी पूरी बायोलॉजी अब आप मैडम के ऊपर छोड़ दो। आपके लिए जी जान लगाकर बेस्ट टू बेस्ट चीजें जो आपको दे सकते हैं वो यूट्यूब पर रहेंगी और कंप्लीटली फ्री रहेंगी। वो कहते हैं ना कि मंजिल उन्हें नहीं मिलती जिनके ख्वाब बड़े होते हैं, मंजिल उनके सफलता उन्हें मिलती है या मंजिलें उन्हें मिलती हैं जो सिर्फ जिद पे अड़े होते हैं। अगर तुमने भी ये जिद ठान रखी है, ये सोच रखा है कि मैम मैं पिछले 5 सालों से इंतजार कर रहा हूं, तो अब जब भर्ती आएगी तो इस बार एक मौका और सही। ओवर एज भले ही हो गया हूं, लेकिन आपके लिए एज के ऊपर भी लड़ा जाएगा। आपके लिए पूरी rankers gurukul टीम साथ खड़ी है, चाहे प्रोटेस्ट करना पड़े, या जो भी अन्य बात हो, तुम्हारे लिए हम रेलवे के लिए जितनी तैयारी करा सकते हैं, जितना बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट दे सकते हैं, वो सब आपको इसी प्लेटफॉर्म पर, यानी कि सुबह 11 बजे विज्ञान में आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और इससे पहले आपकी सुबह 8 बजे से क्लासेस जो हैं वो शुरू हो रही हैं। तो जिद पे अड़े हो ना, एक बार जल्दी से एक थम्स अप का साइन शेयर कर दो कि मैम हम तो अपनी जिद पे अड़े हैं कि इस बार सिलेक्शन हमारा पक्का है, लेकिन ये वादा भी आपने करना होगा कि डेली आप लोगों के लिए इनमें से कोई भी भर्ती तुम्हें देखने को मिल जाए, तैयारी पूरी, क्योंकि विज्ञान हल्का मत लेना, 25 नंबर पूरे तुम्हें देके जाने वाला है। और बेटा एक एक नंबर से बच्चा जब रह जाता है ना, तो वही सोचता है कि काश वो एक नंबर, काश थोड़ी सी तैयारी और यहाँ पर कर लेता। आपके इस पूरी सीरीज में जो जीएस एक्सप्रेस शुरू हो रही है, यहाँ अगर आप अपने rpf एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, एएलपी की बात करूं, जेई, ग्रुप डी, एनटीपीसी, मतलब आने वाले सभी एग्जाम्स को हम अप्रोच करने वाले हैं और उन सबकी तैयारी स्पेशली जब हम बात कर रहे हैं ना साइंस की, कि ये 25 नंबर तुम्हारे होने वाले हैं अब पूरे। तो बिल्कुल भी डरना नहीं है, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। अपने हर दोस्त यार, किसी ने कहा था कि मैम कंपटीशन बढ़ जाएगा, तैयारी मत कराओ। जनाब तुम काहे कंपटीशन से डरते हो? ये 2.5 लाख पद खाली हैं, भर्ती देने तो हर बच्चा जाएगा, हर एस्पिरेंट जाएगा। तुम्हें अपनी उस एक सीट के ऊपर सिर्फ खुद पे भरोसा रखना है। क्यों घबराते हो, क्यों डरते हो? ठीक है, अपने ऊपर भरोसा रखो। बाकी डेली इस क्लास में आज से ये वादा मैं आप सबसे चाहूंगी कि ये जितने भी एग्जाम्स यहाँ आपके लिखे हैं, इसके अलावा भी अगर तुम कोई एग्जाम दे रहे हो ना, तो आपको वहाँ वहाँ पर ये मेहनत आपकी ज़रूर रंग लाएगी, क्योंकि वो तैयारी आप लोगों को कराई जाएगी जो आपके आने वाले हर रेलवे के एग्जाम में, आपका कोई स्टेट का भी आ रहा हो, आपका एसएससी का आ रहा हो, वो सब में आपको मदद करने वाली है। लेकिन अभी हम इस सीरीज को रोज सुबह 11 बजे करेंगे, लाइव रहेगा पूरी तरह से यूट्यूब पर। क्या है ये कंप्लीटली फ्री है। अब मन में फिर दूसरा क्वेश्चन कि मैम फ्री है तो एक बात बताओ मिलेगा क्या, क्या मतलब हम कैसे कैसे पढ़ने वाले हैं? आपके लिए चैप्टर वाइज थ्योरी रहेगी, डेली सुबह 11 बजे विज्ञान की ये जो बायो की आपकी क्लास रहेगी, साथ में चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट भी रहेंगे। मतलब जहां तुम्हारा चैप्टर हुआ हर क्लास के अंत में आपको सवाल जो प्रीवियस ईयर से संभावित हैं, आपके विगत वर्षों के प्रश्न हैं, और इसी के साथ साथ जो एक्सपेक्टेड हैं कि इस बार क्या पूछा जा सकता है, क्या भरोसा क्या पूछ लेना। तो हम तो बिल्कुल ए से लेकर जेड तक, मतलब शून्य से शिखर तक पूरी तैयारी यहाँ यूट्यूब पर पूरी तरह से फ्री करने वाले हैं। तो पहला काम करने क्या वाले हैं, देखो भाई चैप्टर वाइज थ्योरी होगी, चैप्टर वाइज पूरे पूरे मॉक टेस्ट आपके रहेंगे, इसी के साथ फुल लेंथ मॉक टेस्ट, यानी कि जब आप पूरा पढ़ लेंगे, सिलेबस हो जाएगा, तो आपके पूरे rpf के मॉक टेस्ट भी आपके यूट्यूब पर रहने वाले हैं। और इसी के साथ जो पीडीएफ होगी, बहुत बच्चों के मन में रहता है कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी, हम कैसे अपने नोट्स को बना पाएंगे, ले पाएंगे। आपकी पीडीएफ इस टेलीग्राम आईडी पर मिल जाएगी जिसका नाम है rankers gurukul, ऑफिशियल आईडी है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, वहां से आप कनेक्ट कर सकते हो। मेरी बात सबको क्लियर हो रही है? तो टेलीग्राम पर आपकी पीडीएफ जो है वो उपलब्ध करा दी जाएगी। आपने करना क्या है, इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है ताकि पीडीएफ की कोई समस्या ना रहे। अब मैडम दूसरी कहानी, हम क्या अप्रोच लेकर चलने वाले हैं कि रेलवे का एग्जाम तो आ रहा है, तो पहला काम जो भी आपको क्लास में कराया जाए, देखो आज हम बिल्कुल पढ़ाई करेंगे प्रॉपरली, अपनी बढ़िया करके जो टॉपिक है उसको शुरू करेंगे। उससे पहले जो तुम्हारे हमेशा से मन में डाउट रहते हैं ना, उन चीज़ों को थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं। तो आपके प्रॉपर क्लास के नोट्स वो आप साथ साथ बनाओगे, बाकी ये जो पूरी पीडीएफ है वो आपको मिल ही जाएगी। आपका डेली रिविजन, ये आपकी जिम्मेदारी कि मैम हम रिविजन कर रहे हैं या नहीं, वरना टेस्ट तो होंगे ही, पता तो सब चल ही जाएगा। तो डेली रिवीजन, मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस बहुत ज़रूरी है। तो ये भी अपने को क्या करना है, अपने इस रेलवे भर्ती को पास करने के लिए बहुत ज़रूरी है, ये करना पड़ेगा। तुम्हारा काम क्या है, जो पढ़ाया जा रहा है उसके नोट्स बना लो और उसका रिविजन शुरू कर दो, जिसमें हम आज के इस सेशन में शुरू करेंगे आपकी बायोलॉजी। अब एक वादा मुझे जल्दी से कर देना कि मैम हम तो आपके साथ हैं प्रॉपर तरीके से, लेकिन क्या आप डेली अपनी इस क्लास को यूं ही कंप्लीट करने वाले हो? क्योंकि पहली क्लास तो भाई हर कोई देखता है, एग्जाम उसका निकलता है जो अंत तक साथ दे। कहते हैं ना कि लास्ट तक आपने इस पूरी सीरीज को अगर फॉलो कर लिया तो यकीन मानो अब तक जितने और बच्चों का सिलेक्शन हो चुका है, ऐसे ही तुम भी अगली बार यही मैसेज करोगे, यही बताओगे कि मैम सिलेक्शन हो गया। और हम यही चाहते हैं, यही आप लोगों के लिए एफर्ट यहाँ पर हम डालने वाले हैं। तो आप सबसे वादा चाहिएगा, एएलपी के लिए हो, चाहे आपके एनटीपीसी के लिए हो, ग्रुप डी हो, या आने वाला तुम्हारा rpf का पेपर हो। बीच में कह रहे थे टीटी भी आएगा, भाई टीटी को भी कवर करेंगे। ऑलराइट, तो एक बार जल्दी से शेयर कर देंगे अपने हर दोस्त यार भाई बंधु तक, जहां हम आज इस पोर्शन को शुरू करने वाले हैं आपके जीव विज्ञान यानी कि बायोलॉजी के पोर्शन को। बायोलॉजी में खास तौर पर आप देखते हैं दो शाखाएं आती हैं, जिसमें एक शाखा होती है जूलॉजी की और दूसरी होती है बॉटनी की, यानी कि एक जंतु विज्ञान और एक पादप विज्ञान। मगर फिर एक छोटी सी बात आई मन में कि मैम हमें कौन से टॉपिक पढ़ने हैं, क्योंकि सिलेबस में कहीं पर भी टॉपिक मेंशन नहीं है। बताओ जरा, तुमने सिलेबस देखा है, आप लोगों के लिए काफी सेशंस आए भी हैं, कहीं पर भी टॉपिक मेंशन नहीं है। लिखा है तो लिखा है साइंस इन एवरीडे लाइफ, दैनिक जीवन विज्ञान, डेली लाइफ साइंस। अभी आप इस वर्ड से क्या समझते हो? देखो ये साइंस ना हर जगह है और रेलवे में टेक्निकल चीजें बहुत ज्यादा पूछी जाती है। आपके लिए खास तौर पर बायो की, बायो में, बायोलॉजी में जितने भी टफ टफ तुम्हें एग्जाम्पल लगे, नाम लगे, मैं आपसे वादा करूंगी कि एक एक चीज तुम्हें इसी क्लास में याद कराई जाएगी, जो कि आप लोग अपने एग्जाम में देखोगे छपे छपाए क्वेश्चन की मैडम ये ऐसे पूछा जा रहा है, हम इसको कैसे याद करें, पूरी ट्रिक्स के साथ अपन कवर करेंगे। ठीक है, आज थ्योरी पढ़ेंगे बिल्कुल और उसके बाद क्वेश्चंस भी लगाएंगे। तो हर क्लास का यही पैटर्न रहेगा, थ्योरी विद क्वेश्चन। लेकिन ये जो वर्ड लिखा आता है ना कि मैम मैं मोबाइल चला रहा था, क्या है इसके अंदर? साइंस है। मैं खाना खा रहा हूँ, क्या है? साइंस है। मैं सांस ले रहा हूँ, क्या है? साइंस है। दिल धड़क रहा है, क्या है? विज्ञान है। अब इनमें से कौन से टॉपिक एग्जाम में ज़्यादा पूछेगा, वो आते हैं आपके कुछ जो हर बार देखो देखने को मिलते हैं। प्रीवियस ईयर का एक अलग से आपका सेशन हो भी चुका है, जहां हमने ये देखा कि मैम हर शिफ्ट में दो सवाल कम से कम विटामिन के, दो सवाल कम से कम विटामिन के। तो एक तरीका है कठिन परिश्रम करे जाओ, मेहनत करे जाओ कि मैम मैं ना लग करके दिन रात एक कर दूंगा और सारी दसियों किताब पढ़ लूंगा। नहीं, तुम्हें अब से कोई किताब, किसी तरीके का कोई अन्य सोर्स नहीं फॉलो करना है। अगर तुम एक जगह स्ट्रिक्टली पढ़ाई कर रहे हो ना तो दूसरा कोई ऑप्शन रखना ही नहीं है। और आपको इसमें पूरा का पूरा सिलेक्शन का सारा कंटेंट दिया जाएगा, तो कोई अन्य सोर्स को रेफर मत करना मे-, मेरी तरफ से। बाकी जिसकी जो इच्छा हो वो आपका अपना ओपिनियन रहता है, लेकिन फिलहाल के लिए मैं आपसे यही कहूँगी कि जितना बेस्ट टू बेस्ट रहेगा वो सब आपको यहाँ इसी क्लास में मिलने वाला है। तो सिलेक्शन की गारंटी अब आपकी रहती है। और रही बात विटामिन, विटामिन से मैम लगभग हर शिफ्ट में दो सवाल रहेंगे। पढ़ना बहुत कुछ है, हम चलेंगे स्मार्टली कि कैसे कैसे एग्जाम को टारगेट कर सकते हैं। तो विटामिन के बाद आती है एक टॉपिक जिसका नाम है बीमारी। बीमारियों से कई सारे सवाल आपके आते हैं, मतलब हर बार हर शिफ्ट में जैसे पहले रहा, हम आगे की चीज़ों को भी साथ में लेकर के चलेंगे। अगला टॉपिक ह्यूमन फिजियोलॉजी यानी कि मानव का क्रिया विज्ञान। शरीर में बहुत सारे सिस्टम, श्वसन तंत्र अलग है, पाचन तंत्र अलग है, रेस्पिरेटरी सिस्टम अलग है, परिसंचरण अलग है। ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो आपको यहाँ पर इस पूरे टॉपिक के अंदर देखने को मिलेगी, मानव का क्रिया विज्ञान। देन आपका जो टॉपिक है जहाँ से आजकल ज़्यादा सवाल देखने को मिलते हैं, चाहे वो एसएससी के एग्जाम की बात करूं या आपके आने वाले रेलवे के लिए, प्लांट एंड एनिमल क्लासिफिकेशन की पादप जगत और जंतु जगत, इनमें क्या होता है। ऐसा ही एक टॉपिक आता है छोटा सा जिसे हम नाम देते हैं सेल का। तो कोशिका और ये सारे के सारे चैप्टर्स आपके बड़े इंपॉर्टेंट हैं। मैम कहीं से सवाल आए ना आए, मैं एसएससी का दूं, रेलवे का पेपर दूं, स्टेट एग्जाम दूं, एनडीए दे रहा हूं, मैम इनमें से सवाल मुझे जरूर से देखने को मिलता है। बोलो हाँ कि ना, जल्दी से बताओ एक बार हाँ कि ना। तो अब से आपने क्या करना है, अपनी प्रॉपर रेगुलर क्लासेस को फॉलो करके साथ साथ में लिखते चलना, नोट्स बनाते चलना। इतना काम तुम्हारा है, इतना काम तुम्हारा है कि रेगुलरली नोट्स बनाते चलना। बाकी ये पूरी सीरीज जो जीएस एक्सप्रेस आपके लिए आई है, इसमें खास तौर पर साइंस एक्सप्रेस तो भैया तुम्हारा 25 नंबर का पूरी तैयारी पूरी बढ़िया तरीके से करवाने वाली है। तो साइंस एक्सप्रेस में सवार होना है रोज सुबह 10 बजे और 11 बजे, तो टाइमिंग के साथ आपने ये अपना काम जो है वो कर लेना है फॉलो। हिस्ट्री का क्लास नहीं हुआ था, आपका क्लास भी रेगुलरली स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बायोलॉजी के इंट्रोडक्शन को। मुझे नहीं लगता किसी के मन में और कोई डाउट, समस्या, परेशानी रह गई होगी, क्योंकि जो भी बेसिक आप लोगों के मन में विचार आते हैं वो सब आज अभी यहाँ पर हमने क्लियर किए। शुरुआत करते हैं आपके टॉपिक से जिसका नाम है बायोलॉजी। अब एक छोटा सा क्वेश्चन मुझे बताना, कितनों को वाकई में डर लगता है कि मैम बायो नहीं होती? कितनों को लगता है? एक थम्स अप का साइन शेयर कर दो जल्दी जल्दी से। देखिए पूरी तरीके से कंप्लीट होगा। इससे पहले तुम्हारा मिशन 2024 चल रहा था जिसमें हमने सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर किया है यूट्यूब पर ही, और अब आपके रेलवे को टारगेट करते हुए, जिसमें मैं आप लोग को ये भी बता दूं कि आपकी थ्योरी भी रहेगी और साथ में क्वेश्चंस भी रहेंगे, ठीक है। प्लांट किंगडम, हाँ जी, वो कंप्लीट हो चुका था, डच कंप्लीट हो गया था, ठीक है। अब देखो इतने लोगों को डर लगता है। अब ये जो तुम्हारा डर है ना, आज से जब ये सिलेबस खत्म हो जाएगा लगभग आपके एक महीने के बाद, मैं आपसे दोबारा सेम क्वेश्चन यहीं आकर के पूछने वाली हूँ कि अब बताओ डर रहा या नहीं रहा। क्योंकि अब छोटी छोटी चीज़ों को बच्चे क्या करते हैं, इसको रटना शुरू कर देते हैं, और मैं वाकई में कहूँगी रटना है ही नहीं। आप भी सोच रहे होंगे कि मैम आखिर हम बिना रटे कैसे करेंगे, हम वर्ड्स को समझेंगे। हर सब्जेक्ट में रटना नहीं होता। हिस्ट्री है, सन याद कर लिए, राजाओं के नाम याद कर लिए, लगातार पढ़े हुए, हर चीज़ को समझ के ट्रिक्स के साथ याद करोगे तो तुम्हारे पढ़ाई का तरीका बहुत आसान हो जाएगा। तो खैर चलिए शुरू करते हैं हम अपनी इस बायोलॉजी को। डर को दूर करने की जिम्मेदारी रही, और आज से बिल्कुल डरना छोड़ दो, क्योंकि तुम राधिका मैम के स्टूडेंट हो, फिर मत कहना कि नहीं मैम हमें डर लग रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले इसी वर्ड से शुरू कर लेते हैं, बायोलॉजी से, कि आखिर क्या है बायोलॉजी। बायोलॉजी मतलब जीव विज्ञान। हिंदी में बात करूं कि आपके जीवित जीवों का अध्ययन। अब आप कहोगे मैम जीवित क्या है, जीवित क्या है? जिसकी सांसें चल रही है वो जीवित है, या मैं कहूँ ये मार्कर है मेरे हाथ में, क्या ये जीवित है? क्या इसकी धड़कन है, इसकी सांसें चल रही हैं, क्या इसकी बॉडी में ग्रोथ हो रही है? बहुत सारे ऐसे फीचर्स होते हैं। आप कहोगे नहीं मैडम ये बेचारा तो इसको मार दो, तोड़ दो, कुछ भी कर दो, ये ऐसे का ऐसे ही रहेगा। ये जीवित नहीं है। लेकिन जितने भी जीवित जीव होते हैं, जैसे हम किसी प्लांट की बात करें, किसी एनिमल की बात करें, किसी भी जंतु की, किसी पादप की, ये सब किसके अंदर आते हैं? लिविंग थिंग के अंदर आते हैं। तो बायोलॉजी में हमने जो वर्ड देखा है, इस वर्ड का ही मतलब हमारा क्या हो जाता है, यहाँ पे दो शब्दों से मिलकर के बना हुआ है, बायो प्लस लॉजी। बायो मतलब होता है जीवित, जिसकी हम बात कर रहे हैं, और लॉजी जो होता है इसको हम बेसिकली यहाँ पर लिख रहे हैं स्टडी से। ये वर्ड आता है लोगोज, मतलब होता है स्टडी या अध्ययन। तो इसी वर्ड का मतलब क्या हुआ, आपके सभी जीवित जीवों का अध्ययन, यानी कि स्टडी ऑफ लिविंग थिंग। एक काम शुरू से करते चलना कि जितने भी शब्द हों बस उनको थोड़ा सा तोड़ करके उनका मतलब निकालने का प्रयास करना कि आखिर क्या पूछना चाहता है भैया। स्टडी ऑफ लिविंग थिंग्स यानी कि जीवित जीवों का अध्ययन। देखो जीवित ये है, लो, लोगोज मतलब अध्ययन। हम इस पूरे शाखा में, इस पूरे ब्रांच ऑफ साइंस में क्या पढ़ेंगे, सभी लिविंग थिंग्स के बारे में, और नॉन लिविंग के बारे में हम कोई बात यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसी के साथ बात करें, इस बायोलॉजी के अंदर दो मुख्य शाखा आ जाती है। मतलब ये तो हम समझ गए कि मैम जीवित जीव है, चाहे वो वायरस की बात करूं, किसी बैक्टीरिया की बात करूं, जो भी लिविंग मुझे यहाँ पर दिख रहा है। इस जीव विज्ञान को हमने दो भागों में देखा और इसके अंदर दो मुख्य शाखा आती है। पहली आती है बॉटनी और दूसरी आती है जूलॉजी। आप जब बात करते हैं इस विज्ञान की शाखा में कुछ चीज़ें और ऐसी देखने को मिलेंगी जहां हम ये जानेंगे कि ये वर्ड किसने दिए। नाम बहुत आते हैं ना साइंटिस्ट के कि मैम किसने क्या दिया था। तो देखो ये जो वर्ड आप देख रहे हो जीव विज्ञान, ये शब्द भी हमारा दो अलग अलग आपने देखा कि वर्ड से मिलकर के बना है, जिसको लेमार्क और जीन बैप्टिस्टे डी लेमार्क जिनका नाम है और ट्रेवेरानस, इन दोनों ने मिलकर के दिया था। मतलब सबके नामकरण भी हुए थे, भाई तुम्हारा भी नाम जो है वो यहाँ पर कुछ ना कुछ रखा गया था किसी ना किसी के द्वारा। तो अगर आप बात करेंगे कुछ इसी प्रकार से कि बायोलॉजी क्या है, तो वहां आप ये कह सकते हो कि भैया ये तो अध्ययन है, मैं पढ़ रही हूँ बायोलॉजी को तो मैं क्या हो गई भाई, बायोलॉजिस्ट हो गई। मतलब ये जीवित जीवों का अध्ययन करने वाला व्यक्ति, पर्सन हु स्टडीज बायोलॉजी, उसको हम बायोलॉजिस्ट कहते हैं। बात क्लियर हो रही है? जो जीव विज्ञानी होता है वो उसका अध्ययन करने वाला कहा जाता है। इसी के साथ ये जो शब्द है ये 1802 में कब दिया गया था? 1802 में। देखो ना चाहते हुए भी ये सवाल तुम्हारा आ जाता है, तुम सोचते हो अरे मैडम ये क्वेश्चन कैसे आ सकता है, तो भाई हर एक चीज इंपॉर्टेंट है, अपने को कोई भी हल्के में नहीं लेनी है। कुछ लोग सोचते हैं मैम ल्यूसेंट पढ़ के चला जाता हूँ खत्म हो जाएगा। मैं तुमसे एक ही बात कहूंगी, जब तक बेसिक ज्ञान नहीं होगा ना तुम ऊपर का कुछ भी पढ़ लो, आपके सर के ऊपर से ही जाना है वो। तो इसीलिए पहले स्टार्टिंग से, बेस से लेकर ए से लेकर जेड तक की कहानी को कवर करना है, ठीक है। सेशन को अपने हर दोस्त यार भाई बंधु तक पहुंचाने का काम आपका है, ये आप यहाँ पर जरूर करने वाले हैं। क्वेश्चन आएगा कि टर्म बायोलॉजी यानी कि जो शब्द है ये किसने दिया था? ये दो लोगों ने मिलकर दिया था, जीन बैप्टिस्टे डी लेमार्क और ट्रेवेरानस, जिन्होंने 1802 में मिलकर के इस नाम को यहाँ पर दिया। और इसी विज्ञान की शाखा के अंदर हम दो अलग-अलग भागों को पढ़ते हैं, एक जूलॉजी है और दूसरा आपका बॉटनी है। एक कह रहे हैं मैम संडे को क्लास होगा या नहीं होगा? संडे वाले दिन आपकी क्लास जो होगी अगर लगेगी तो आपको पता चल जाएगा। ये क्लास आपकी वैसे लगातार रहने वाली है सोमवार से लेकर शनिवार तक, ठीक है। अगली चीज की इसके जनक कौन है? कोई तो होगा ना जिसने ये देखा होगा कि इस पूरी धरती पर अलग-अलग घूमने वाले कुछ स्थिर हैं, कुछ प्लांट्स हैं और कुछ मूव कर रहे हैं जो एनिमल्स हैं। हमने दो भागों में इसको समझा। इसको जानने वाले, सबसे पहली बार समझने वाले अरस्तु साहब कहे जाते हैं, जिनका नाम है एरिस्टोटल। एरिस्टोटल ने सबसे पहले इसकी खोज करी पूरे बायोलॉजी की, और इन्होंने ही क्या किया था, इन प्लांट्स और एनिमल्स के बीच में एक डिवीजन निकाला कि यार देखो कुछ ऐसे दिख रहे थे जो कि चीजों को तोड़ रहे हैं, काम कर रहे हैं, यहाँ पर चल भी पा रहे हैं, और कुछ ऐसे हैं जो सिर्फ छोटे-छोटे से आपके पौधे बीज आपको धरती के अंदर से निकलते हुए ग्रो करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इन्हें ना ये दो चीजें अलग-अलग दिखाई दी। अब ये तो बैठे थे, तब तक तो कोई नामकरण नहीं हुआ था, सिर्फ फीचर्स देख रहे थे। इन्होंने वहां पर क्या किया, एक तरफ प्लांट्स और एक तरफ एनिमल्स को देख करके समझा कि अच्छा ये बनी दो शाखाएं। तो इन्होंने ना ज्यादा स्टडी जो करी थी वो जानवरों के ऊपर करी थी, जिसको हम नाम देते हैं आपकी जूलॉजी नाम की शाखा। मतलब जू में जाते हो तो क्या देखते हो, जरा एक बात बताओ, जू में जाते हो, जूलॉजिकल पार्क में जाते हो तो क्या देखते हो? मैम जानवरों को देखते हैं। तो वही जानवरों का अध्ययन क्या कहलाता है, जूलॉजी नाम की शाखा से जाना जाता है, जूलॉजी। जू मतलब हम जानवरों से संबंधित बात कर रहे हैं और लॉजी मतलब स्टडी। तो यहाँ पर इस शाखा को नाम देते हैं जंतु विज्ञान।
दूसरी तरफ जो पादप विज्ञान है इसको नाम दिया जाता है बॉटनी, यानी कि आपका पादप विज्ञान, जहां हम सारे के सारे प्लांट्स के बारे में पढ़ते हैं कि जितने भी प्लांट्स हैं ये कौन से होते हैं, क्या होते हैं, किस प्रकार से काम कर रहे होते हैं। अब एक सवाल मुझे जल्दी से बता दो, हाँ भाई एक सवाल जल्दी से बताओ। देखो बाइलिंगुअल चलेगा कोर्स, हिंदी इंग्लिश दोनों में चलने वाला है, आपको एक एक वर्ड हिंदी में भी मिलेगा, इंग्लिश में भी मिलेगा, इसके अलावा कोई अन्य लैंग्वेज आपको नहीं मिलने वाली है, ठीक है ना, वो मैं तुम्हें बताने वाली हूँ, ठीक है भाई। तो अब अगर मैं बात करूँ मैम जूलॉजी हो गई, बॉटनी हो गई, एक चीज़ और बताओ यहाँ पर कि ये दो शाखाएं तो हमें समझ में आ रही हैं, इनके ऊपर भी अध्ययन किया अरस्तु साहब ने, मानव कहाँ आता है? क्यों भाई इंसान किसके अंदर आता है? हम जो मानव की बात करते हैं ह्यूमन बीइंग है, हम हैं, हम जानवरों में आएंगे या प्लांट्स में आएंगे? आप बोलोगे मैम हम तो चलते फिरते दिखाई देते हैं, प्लांट्स में तो नहीं आ सकते, है ना, पादप में तो नहीं आ सकते, तो फिर कहाँ आओगे भाई? तो आओगे तुम यहाँ, यानी कि जूलॉजी में। मानव भी क्या है, एक प्रकार का एनिमल, मतलब एनिमल किंगडम में आने वाला स्तनधारी एक मैमल दिखाई देता है। ये बात समझ में आ रही है? बायोलॉजी हिंदी में पढ़ाई है, हम हिंदी इंग्लिश दोनों में पढ़ा रहे हैं आपको कि जो आपका मानव होता है वो किसके अंदर आता है, जंतु विज्ञान के अंदर आता है, यानी कि ये एक प्रकार का एनिमल किंगडम का ही स्पीशीज, एक जाति यहाँ पर नजर आती है। अब मानव की प्रजाति जब हम बहुत पहले देखते थे तो कहते थे ना चिंपैंजी और गोरिल्ला जैसे दिखाई देते हैं, झुक करके चलते हैं कुछ ऐसे ही। मानव के पास भी क्या हुआ करती थी, एक पूंछ हुआ करती थी। अब कहाँ है वो पूंछ? वक्त के साथ हुआ एक हसीन सितम, पूंछ हो गई गायब, मतलब पूंछ वाकई में गायब हो गई क्योंकि उसका कोई यूज नहीं देखने को मिला। जब इंसान एक चिंपैंजी गोरिल्ला जैसा दिखता था तब हम उसको कहते थे। तो ये आपके अरस्तु साहब ने यहाँ पर इन दो मुख्य शाखाओं को बनाया और उसमें बताया कि एक जूलॉजी है, दूसरी बॉटनी है। मैम काम तो इन्होंने करा, ठीक है, अब इन्होंने क्या करा था, देखो मैं अगर जूलॉजी की बात करूं तो इसे हम कहेंगे स्टडी ऑफ एनिमल्स, यानी कि जंतु का अध्ययन। हम सभी एनिमल्स का अध्ययन कर रहे हैं। इसके जनक के ऊपर अगर क्वेश्चन आता है तो आप बताएंगे अरस्तु साहब हैं, एरिस्टोटल है। मतलब इन्होंने ही क्या किया, बायोलॉजी की खोज करी और इन्होंने बायोलॉजी में ना और इन डेप्थ जा कर के क्या देखा कि अच्छा चलो मैं एनिमल्स के ऊपर भी सर्च करता हूँ। तो इन्होंने सारे एनिमल्स के ऊपर जब काम किया, इन्होंने उनके बारे में समझा, तो इस जूलॉजी नाम की शाखा का भी जनक किसे कहा जाता है, अरस्तु साहब को कहा जाता है। अब मान लो तुम आज बैठे हो और तुम कह रहे हो मैम आज से ना मैं बायोलॉजी पढ़ना शुरू करता हूँ, और मैंने अपनी कॉपी ली, सुंदर सी रंग बिरंगे पेन लिए, नोट्स बनाने शुरू कर दिए और मैं अपने नोट्स को बना रहा हूँ। मैं एक समय ऐसा आएगा जब अपना कोर्स खत्म कर लूंगा, मेरी ये कॉपी तैयार हो गई। आपने जो भी चीज़ों के बारे में पढ़ा, समझा, तुमने कहीं उसे नोट किया, एक नोटबुक बनाई है। इन्होंने भी यही काम किया था। अरस्तु साहब ने कहा यार मैंने इतने सारे जानवर देखे हैं, कुछ मछलियों की तरह हैं, कुछ उड़ रहे हैं, कुछ चल रहे हैं धरती पे, इन्हें कहीं लिख लिया जाए तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो इसीलिए इनकी एक किताब बनी थी, इनकी एक किताब बनी थी जिसका नाम है हिस्टोरिया एनिमेलियम। क्वेश्चन आएगा पेपर में, किसने लिखी थी हिस्टोरिया एनिमेलियम? आप कहेंगे अरस्तु साहब ने। मैम याद कैसे करूंगा आप ये बताओ। देखो किताब का नाम क्या है, इनकी जो बुक आई थी इसका नाम है हिस्टोरिया एनिमेलियम। अभी याद कैसे करेंगे, दोनों वर्ड्स में मुझे दो चीजें दिख रही हैं, एक है हिस्ट्री और एक है एनिमल, यही दिखाई दे रहा है। इससे मैंने क्या वर्ड निकाला, हिस्ट्री ऑफ एनिमल। एक्चुअली में इसका मतलब होता है जानवरों का इतिहास, मतलब इनको जो भी दिखा उस इतिहास बना करके इन्होंने उस किताब में लिख दिया, बना दी। ठीक है, तो आप यहाँ पर क्या लिख सकते हैं इसको, जंतुओं का इतिहास। बोलो याद हुई कि नहीं हुई? क्यों भाई, हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स। अगली बार कोई पूछेगा तो बता पाओगे या नहीं? तो हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स लिखी किसने, अरस्तु साहब ने, ये इनकी किताब हो गई। तो इस शाखा को हमने नाम दिया जूलॉजी, नाम से आप समझ गए जंतुओं का अध्ययन यहाँ पर हो रहा है। अगली जो शाखा बनी थी जिसमें हम प्लांट्स के बारे में पढ़ रहे थे ना, उसका काम अरस्तु साहब ने नहीं किया था। उसका काम करने वाले कौन थे, तो उसके लिए आए थे आपके थियोफ्रेस्टस, जिस शाखा को हम कहते हैं बॉटनी। बॉटनी में हम पढ़ते हैं प्लांट्स को, स्टडी ऑफ प्लांट्स यानी कि पादप का अध्ययन, और इसके जनक यानी कि इसके फादर कहे जाते हैं थियोफ्रेस्टस। ये नाम याद रखना है अपने को कि एक अरस्तु साहब का तो समझ में आता है, लेकिन थियोफ्रेस्टस साहब थे जिन्होंने क्या काम किया था, प्लांट्स के ऊपर अध्ययन किया था, पूरे प्लांट्स की डिटेल स्टडी यहाँ पर करी थी। ठीक है, अब मैडम इन्होंने पढ़ तो लिया, लेकिन उसके बाद इनको भी समस्या लगी, यार इतने सारे प्लांट्स हैं, हम तो दो पौधे देखकर कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये कौन सा पौधा दिखाई दे रहा है। इन्होंने इतने सारे प्लांट्स पढ़े थे ना, इन्होंने भी कहा चलो एक इतिहास लिख ही देता हूँ, है ना, तुम्हारी तरह एक इतिहास मैं भी लिख देता हूँ। तो इन्होंने भी अपनी एक किताब लिखी, एक बुक लिखी, जिस बुक का नाम डाल दिया हिस्टोरिया। होता है ना, कॉपी बहुत करते हैं लोग, इनका भी किताब सेम सी बनी, जैसे यहाँ हिस्टोरिया एनिमेलियम था, यहाँ आया हिस्टोरिया प्लेंटेरम, प्लांट्स के ऊपर काम था, तो इन्होंने नाम क्या दे दिया, प्लेंटेरम। तो यहाँ से आप याद रखेंगे पादप का इतिहास, प्लांट्स की हिस्ट्री इन्होंने यहाँ पर लिखी थी, हिस्ट्री ऑफ प्लांट्स। बोलो बात समझ में आ रही है कि नहीं? तो दो तीन सवाल यहाँ से डायरेक्ट वन लाइनर, जनक का नाम बताओ, किताब का नाम बताओ, इसके जनक का नाम क्या है, किताब का नाम क्या है, अरस्तु साहब किसके इसके जनक हैं, आपने कहा जूलॉजी के भी हैं, आपने कहा बायोलॉजी के भी हैं। बायोलॉजी वर्ड किसने दिया था, ट्रेवेरानस ने और जीन बैप्टिस्टे डी लेमार्क ने 1802 में दिया था। ये यहाँ तक चीजें क्लियर हुई या नहीं? हाँ भाई बिल्कुल भाई, मिशन 24 में आपका जो मेजर पोर्शन आपके एग्जाम के लिए रेलिवेंट रहता है वो हमने पूरा वहां पर कवर किया एनिमल किंगडम तक, तो उसको आप वहां पर देख सकते हो।
ठीक है, चीजें क्लियर हो रही हैं? कोई समस्या, कोई समाधान? मैम बहुत भारी दुख है इस बायोलॉजी का, कैसे हल होगा? ऐसा समस्या लेके मत बैठना, क्लास में साथ साथ में अपने नोट्स बनाते चलना, ठीक है। और सेशन को पहुंचा जरूर देना हर दोस्त यार भाई बंधु तक जो अभी तक हमारे साथ यहाँ पर जुड़ नहीं पाए हैं। इनके सवाल भी लगवाऊंगी, अभी सवाल भी कराऊंगी इनके। तो भाई ये देखो दो मुख्य शाखा बनी, मगर एक बात बताओ, तुमने मानव भी पढ़ लिया, तुमने जानवर प्लांट सब पढ़ लिए, ये छोटे छोटे से वायरस कभी देखा है हवा में उड़ता हुआ नजर आ रहा है, एक बैक्टीरिया घूम रहा है, एक वायरस घूम रहा है, मैम कवक हवा में आ रहा था, सामने चल के आ रहा था, नीचे बैठा हुआ था, ऐसा तो नहीं दिखाई देता ना। ये बहुत छोटे छोटे से जीव नजर आते हैं, सूक्ष्म जीव जिनको हम कहते हैं। तो इनकी एक अलग शाखा बना दी जिसका नाम बनाई माइक्रोबायोलॉजी से। सूक्ष्म, माइक्रो मतलब क्या होता है? सबसे छोटे, सूक्ष्म, और बायोलॉजी मतलब जीव विज्ञान। यहाँ इस शाखा में हम पढ़ते हैं सभी सूक्ष्म जीवों को जिन्हें कहा जाता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। तो ये माइक्रोबायोलॉजी किसका अध्ययन है? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का। स्टडी ऑफ माइक्रो मतलब ऑर्गेनिज्म, मतलब सबसे छोटे सूक्ष्म जीव के बारे में। आप बोलेंगे ये सूक्ष्म जीव होते क्या क्या हैं भाई, कौन बताने वाला है आंसर? सूक्ष्म जीव कौन कौन से होते हैं? तो इसमें हमारे बैक्टीरिया भी आते हैं, मतलब वो आते हैं जिन्हें हम खुली आंखों से नहीं देख पाते, खुली आंखों से नहीं देख सकते मैम, माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है। तो इसीलिए बैक्टीरिया आएगा, जीवाणु खुली आंखों से नहीं देख सकते। कवक यहाँ पर आता है, यानी कि फंगस की बात करें। आपका विषाणु आएगा, पूरे कोरोना वायरस को ढूंढते रह गए, मिला ही नहीं बेचारा, क्योंकि खुली आंखों से नहीं मिलेगा वो। तो विषाणु हो गया, ऐसी हेलमिंथ वगैरह, ये सभी आते हैं हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स नाम की शाखा में। सवाल आता है कि जनाब इसके जनक का नाम क्या होगा? हर चीज को कंप्लीटली पढ़ना ये बहुत जरूरी है, ठीक है, ठीक है अमित भाई। चलो, तो इसके जनक का नाम अगर आपसे पूछा जाए, फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कौन थे, तो वहां नाम आता है आपके ए वी एल का। ए वी एल कौन है? इनका पूरा नाम है एंटोनी ल्यूवेनहॉक। इन्होंने सबसे पहले एक बैक्टीरिया की खोज करी थी, एक ऐसे सूक्ष्म जीव की खोज करी थी जो आपका लिविंग दिखाई दे रहा था, तो इनका नाम दिया गया ल्यूवेनहॉक। इन्होंने जीवाणु की खोज की थी, ही डिस्कवर्ड बैक्टीरिया। ये सब क्या है आपके माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दिखाई देते हैं। तो इनके जनक का नाम भी हमें यहाँ पर याद रखना है। कौन है भाई? एवीएल साहब कहे जाते हैं। तीन शाखाएं देखी, दो मुख्य थी जूलॉजी और बॉटनी, और तीसरी वाली हमारी सूक्ष्म जीवों का अध्ययन कहलाता है। लेकिन मैम क्या ये साइंस में बायोलॉजी बस इन तीन शाखाओं तक ही सीमित है? नहीं, जिस चीज का अध्ययन करोगे उसकी अपनी अलग शाखा बन जाती है, उसकी अपनी अलग ब्रांच बन जाती है, तो उन्हें भी हमें यहाँ पर समझना है। जैसे कि मान लीजिए आपने ये सब ढूंढ तो लिया, फिर एक जनाब आए जिनका नाम था कैरोलस लीनियस। उन्होंने कहा यार एक बात बताओ मुझे, तुमने जानवर भी ढूंढ दिए, तुमने प्लांट्स भी ढूंढ दिए, समझना कहानी को ध्यान से। मान लो आप में से इतने सारे साथी हैं, कंचन है, कशिश है, पिया है, ठीक है, अमन है, मैं कहूँ भाई मुझे तुम्हारे किसी एक के पास पहुंचना है, किसी एक के घर तक पहुंचना है, तो सबसे पहले मैं क्या करूंगी, आपसे आपका एड्रेस लूंगी और उस एड्रेस में आप बहुत लंबा अपना एक एड्रेस बताओगे। ये तो नहीं कहोगे मैम मैं भारत में हूँ। अब तुम बोलोगे भारत में हूँ तो भाई मैं तुम्हें भारत में कहाँ ढूंढूँ, कौन से राज्य में ढूंढूँ, कौन से शहर में ढूंढूँ, कौन से इलाके में ढूंढूँ, नहीं पता। लेकिन अगर आपने स्पष्ट अपना एड्रेस बताया तो आप तक पहुंचा जा सकता है। ऐसे ही लीनियस साहब आए थे, उन्होंने कहा कि ये जितने प्लांट्स और एनिमल्स हैं, मान लो मुझे अचानक से बिल्ली के पास पहुंचना है तो मैं बिल्ली तक कैसे पहुंचूंगा। तो उन्होंने एक पूरी हायरार्की बनाई, एक पूरा वर्गीकरण किया कि किस प्रकार से हम सबसे छोटी किसी स्पीशीज तक पहुंच सकते हैं। उस शाखा को इन्होंने कहा वर्गीकरण। जो आप पढ़ते हैं अलग अलग प्लांट का किंगडम अलग है, जगत अलग है, एनिमल्स का जगत अलग है, जंतु जगत, पादप जगत, कवक का जगत अलग है। तो इस प्रकार से इन्होंने वर्गीकरण नाम की एक शाखा बनाई थी। तो उसके लिए नाम दिया जाता है किसका, कैरोलस लीनियस का। कैरोलस लीनियस को कहा जाता है फादर ऑफ टेक्सोनॉमी। टेक्सोनॉमी यानी कि हम बात किसकी कर रहे हैं, वर्गीकरण। ये कहलाते हैं आपके वर्गीकरण के जनक। वर्गीकरण यानी कि हम जितने भी जीवों को देख रहे हैं, जितने भी जंतुओं को देख रहे हैं, उन सबको हम वर्गीकृत कैसे कर सकते हैं, उन सबको हम क्लासिफाई कैसे कर सकते हैं, कैसे पहुंचेंगे किसी एक तक। तो ये सारी चीजें हमने इस विज्ञान की शाखा पे पढ़ी थी जिसका नाम क्या है, वर्गीकरण यहाँ पे कहा जाता है। इसी के जनक आपके लीनियस साहब, ये नाम जरूर से याद रखिएगा। क्या इतनी कहानी सबको क्लियर हुई कि नहीं है? जल्दी से बताओ एक बार फटाफट से। बिल्कुल ले सकते हैं। देखिए ये आप लोग के आने वाले हर रेलवे एग्जाम में मदद करेगी। मैं आपसे कहूँ कि अगर तुम स्टेट का एक बात बताओ यार, ये लीनियस साहब ने वर्गीकरण बनाया था स्टेट एग्जाम वाला, यानी कि अगर कोई आपका यूपी पुलिस में पूछ रहा है, कोई तुम्हारा जीडी में पूछ रहा है, कोई कहीं दिल्ली पुलिस में पूछ रहा है, तो वहाँ पे कोई अलग तो नाम नहीं हो जाएगा। थ्योरी हर एग्जाम की सेम है, समान है। मैं फिर से दोहरा रही हूँ, आपके जो क्वेश्चन है ना उनके लेवल के हिसाब से थोड़ी सी चीज़ें चेंज हो जाती हैं। तो ये आपकी जो सीरीज़ है जो आज से शुरू हुई है, आप में से कोई भी साथी ऐसा है जो आज पहली बार मेरी क्लास में यहाँ पर उपस्थित है, आप सभी को बता दूँ आज से लगातार रोज सुबह ग्यारह बजे तुम यही मिलना, तुम्हारे साइंस का डर इस एक महीने में मैं खत्म करने की पूरी गारंटी लेती हूँ। मतलब तुम खुद आकर के कहोगे कि मैम इतने जो बाकी के हमारे साइंस के टॉपिक्स हैं वो सब क्लियर हो गए और इसी के साथ हमारा डर भी खत्म। बेटा आठ साल से अगर एक्सपीरियंस आपको कुछ कह रहा है तो ऐसा नहीं है, मजाक वाली बात नहीं है। तो थोड़ा सा भरोसा रखिए, लेकिन कंसिस्टेंसी आपकी यहाँ पर होनी चाहिए। बिल्कुल आशु गुप्ता ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं।
ठीक है, डेली सेम टाइमिंग पर रहेगी ग्यारह बजे। पीडीएफ मैंने आपको बता दी rankers gurukul पर मिलने वाली है। तो मैम ये तीन चीजें यहाँ पर हमने पढ़ी कि किस प्रकार से हमारी विज्ञान की जो शाखा है वो हमें अलग-अलग देखने को मिल जाती है। अब मुद्दा ये आता है कि जो भी हम जीवित की बात कर रहे हैं ये मिलकर के किससे बना हुआ है। हर चीज हमने कहा ना लिविंग है, अब जीवित जीव है तो मिलकर के किससे बना होगा? तो देखो हमारे बॉडी में सबसे छोटी इकाई होती है एक सेल। सेल यानी कि कोशिका, जो आप यूजुअली एक चैप्टर के तौर पे पढ़ते हो। हम अगर कहेंगे कि भाई हम एक पूरे एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, मतलब हमारा क्या है, एक पूरा का पूरा पर्यावरण है, एक पूरी एरिया है जहां हम रह रहे हैं, उसके अंदर आप कहेंगे इस पूरे बायोस्फीयर में आपका एक इकोसिस्टम है, आपके प्लांट, पेड़ पौधे सब कुछ हैं, जानवर भी हैं, आप भी हो। इसके अंदर हम इंडिविजुअल अगर एक जनसंख्या की बात करें कि भाई घर में चार लोग रह रहे हैं, तो एक पॉपुलेशन एक जनसंख्या है, उसमें भी उससे छोटी इकाई क्या बन जाती है, मानव का एक अकेला शरीर। उस शरीर को अगर मैं देखूँ ना कि ये शरीर किससे मिलकर के बना है, तो वो बना होता है कुछ अंग प्रणालियों से, कुछ अलग अलग ऑर्गन सिस्टम से, कि मेरी बॉडी में पाचन तंत्र अलग है, श्वसन तंत्र अलग है। इन तंत्र के अंदर भी अगर हम जाएंगे तो एक एक ऑर्गन अलग अलग आता है, और वो ऑर्गन मिलकर के किससे बना होता है, एक ऊतक से, जिसे हम कहते हैं टिश्यू, और सबसे छोटी इकाई जिसको हम सेल का नाम देते हैं, मतलब एक कोशिका का नाम देते हैं। तो अगर हम विभाजन का स्तर देखेंगे तो हमारे पास एक छोटा सा सेल होता है, एक छोटा सा जिसे आप कहते हो कोशिका है। इस कोशिका का समान जब अलग अलग कोशिकाएं आपकी मिल जाती है, मैंने कहा एक कोशिका ये रही, एक ये रही, एक ये रही, मिलकर के क्या बना लिया इन्होंने, एक समूह बना लिया, एक ग्रुप बना लिया, और उसी कोशिकाओं के समूह को कहा जाता है टिश्यू, यानी कि ऊतक। बोलो कहानी समझ में आ रही है कि नहीं? ऊतक मिलकर के क्या बनाएंगे, अंग बनाएंगे। अंग मिलकर के क्या बनाएंगे मैम, ये पूरा का पूरा ऑर्गन सिस्टम बना के तैयार कर देंगे। लो भैया मानव तैयार, मतलब ये इंसान की बात कर रहे हैं, ऐसे ही जानवर होता है, ऐसे ही आपका प्लांट यहाँ पर देखा जाता है। तो सवाल आएगा सबसे छोटी इकाई क्या है, आपकी सेल है। मुझे एक छोटी सी बात बताओ, बायोलॉजी के अंदर स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है, सेल है, तो फिर परमाणु क्या है, फिर एटम क्या है? क्यों भाई, कौन बताने वाला है, जल्दी से बताओ एक बार। मैम मुझे बैच परचेज करना है rpf का। रोहित आपका ये जो बैच है ना, ये आपको परचेज नहीं करना है, ये आपको यूट्यूब पर पूरा का पूरा लाइव मिलेगा, यही rankers gurukul यूट्यूब चैनल पे। तो इसी चैनल पे जो आप अभी क्लास देख रहे हो, ये क्लास आपकी डेली फ्री रहेगी, आप में कोई अलग से बैच परचेज नहीं करना है। तो फिलहाल जो भी बेस्ट टू बेस्ट चीज़ें हैं, मैं इसीलिए आपसे कह रही हूँ, आपको यही यूट्यूब पर दी जाएंगी। तो ज़रूर से जुड़िए आप लोग हमारे साथ। डेली टाइमिंग आप लोगों को पता है, तो समय के अनुसार आप अपने क्लासेस को कर सकते हैं। कुछ अलग से नहीं है मैडम, एकदम सारा कुछ फ्री है, पूरी तैयारी हमारी यहाँ रहेगी। बस एक वादा तुमसे चाहिए जो है कि तुम डेली लगातार अंत तक अपने इस कोर्स को ख़त्म करोगे हमारे साथ मिल करके, ठीक है।
हाँ जी, तो ये काम आपने करना है। तो भैया परमाणु की बात चल रही थी मैम, ये है हमारा सेल। बायोलॉजी में सबसे छोटा भाग कोशिका को कहते हैं, लेकिन केमिस्ट्री में जाएंगे ना तो केमिस्ट्री में, फिजिक्स में, वहां हमें दिखता है एटम, एक सबसे छोटा स्मॉलेस्ट जिसको हम कहते हैं बेसिस ऑफ लाइफ। तो भैया आप अगर इस कोशिका से भी अंदर की तरफ जाओगे तो कोशिका के अंदर क्या होते हैं, कोशिकांग होते हैं, और उन्हीं कोशिकांग के अंदर हमें छोटे छोटे परमाणु भी दिखाई देंगे और उनके अंदर अणु दिखाई देते हैं, मतलब वही मॉलिक्यूल और एटम की कहानी वहां पर आ जाती है। तो ये सेल के अंदर उपस्थित अलग अलग कोशिकांग हैं, न्यूक्लियस का अलग काम है, आपके माइटोकॉन्ड्रिया का अलग काम है, ये सब हमारे सेल को मिलकर के बनाते हैं, ठीक है। तो ये कहलाता है हमारा यहाँ पर सेल। अब देखो इसके अलावा अगर हम बात करें, मतलब जो बेसिक इकाई की हमने बात करी कि सबसे अंदर जाएंगे तो मैम हमें एटम दिखाई देगा, एटम से बन करके आपका मॉलिक्यूल बना, एक अणु बना, अणु से फिर हम उस सेल ऑर्गेनल कोशिकांग पे आए, फिर सेल आया, फिर टिश्यू आया। ये एक हायरार्की रहती है जिससे हम चीज़ों को देख सकते हैं। इसी के साथ अगर बात करी जाए हमारी बॉडी में जो अलग अलग सिस्टम है, देखो एक सिस्टम ऐसा है जहां तुम अपने अमाशय को पढ़ते हो कि मैम मेरा पेट है, पेट में खाना पच रहा है, पेट के नीचे आते हैं, तो ये जो भोजन तुम्हारा आहार नली से होता हुआ आमाशय में, फिर आंत में, फिर बड़ी आंत में जाता है ना, इस पूरे तंत्र को हम अलग से नाम देते हैं जिसे कहते हैं पाचन तंत्र। ये बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम्स मिलकर के आपकी बॉडी को बना रहे होते हैं, जिसमें से एक तंत्र हमारा क्या दिखाई दे रहा है, डाइजेस्टिव सिस्टम, यानी कि पाचन तंत्र। इस पूरे सिस्टम के अंदर जितने भी अंग मिले हुए हैं ये सब आपके बॉडी के पाचन में मदद कर रहे हैं। बोलो बात समझेगी नहीं? तो ये कहलाता है पाचन तंत्र। ऐसे ही हम एक और चैप्टर को डील करेंगे जिसका नाम है श्वसन तंत्र, यानी कि आपकी बॉडी के अंदर आप जब सांस लेते हो तो बेटा सांस ली नाक से, और नाक से होते हुए वो तुम्हारे ट्रैकिया यानी कि श्वास नली के रास्ते दोनों फेफड़ों में जाती है, और यही फेफड़े आपके ऑक्सीजन को अंदर रक्त तक, रुधिर तक पहुंचाते हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम जिस टॉपिक में बढ़ेंगे वो है श्वसन तंत्र। ये वो टॉपिक्स हैं जो आपके बॉडी में ऑर्गन सिस्टम के नाम से उपस्थित हैं और आपके सिलेबस में बहुत महत्वपूर्ण यहाँ पर ये बन जाते हैं, ठीक है। तो ये सिस्टम जो है इसको हम नाम देते हैं यहाँ पर रेस्पिरेटरी सिस्टम, यानी कि आपका श्वसन तंत्र, रेस्पिरेटरी, ठीक है, श्वसन तंत्र इसको कहा जाता है। इसके बाद अगला एक स्टेज देख रहे हो, इसको मुझे बताओ यहाँ मैडम क्या हो रहा है कि यहाँ पर ये दिल है और बीचों बीच में दिल के साथ सारी नसें जुड़ी हुई हैं। आप देखते हो ना अपने हाथ पर कि अरे मैडम मेरे हाथ के ऊपर ऊपर से ना कुछ नीली नीली सी नसें दिख रही हैं, वो नीली नस की भैया ब्लड जो है वो जा रहा था, हम तो अलग ही उसमें जोन में थे, हमने लेकर के नस काट दी। कभी ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये रक्त वाहिकाएं ही होती हैं जो आपके इस हार्ट तक और बॉडी के सारे अंगों तक ब्लड को पहुंचाती हैं। और जिस शाखा में हम इसका अध्ययन करते हैं उस शाखा को नाम दिया जाता है आपका सर्कुलेटरी सिस्टम, यानी कि परिसंचरण तंत्र, जहां तुम्हारा ये जो दिल का मामला है, ये सारी चीजें आपकी क्या होने वाली हैं, क्लियर होने वाली हैं कि परिसंचरण तंत्र कैसे कार्य करता है। इसी प्रकार से जब हम बात करते हैं बॉडी के अंदर और भी चीज़ें हैं, हम अपनी हड्डियों की बात करें, मांसपेशियों की बात करें, आप देख पा रहे हैं बॉडी के अंदर किस प्रकार से हमारा जो ब्रेन है, यहाँ से कुछ नसें निकलती हुई नजर आ रही हैं, मस्तिष्क काम कर रहा है। तो मस्तिष्क का अध्ययन पूरी एक शाखा में पढ़ते हैं जिसे कहते हैं नर्वस सिस्टम, यानी कि तंत्रिका तंत्र जिसको कहा जाता है। ठीक है, ये महबूब कह रहे हैं हिस्टोलॉजी, हिस्टोलॉजी ऊतक के अध्ययन को कहेंगे, अभी चर्चा करेंगे उसके ऊपर भी। तो ये आपका नर्वस सिस्टम हो गया। ऐसी बॉडी में अलग अलग ग्रंथियां हैं जो हार्मोन जारी करती हैं, और ये वो चैप्टर्स की लिस्ट है जो हर पेपर में आप rpf का या रेलवे का कोई भी पेपर उठा के देखिएगा, उस प्रीवियस ईयर में आपको यहाँ से संबंधित सवाल जरूर मिलेंगे। ठीक, तो यहाँ आपका हो गया जहां हमारे हार्मोन्स बनते हैं, इस सिस्टम को कहा जाता है एंडोक्राइन, यानी कि अंतः स्रावी ग्रंथियां। ये क्या बनाती हैं, कुछ ना कुछ अलग अलग हार्मोन बनाती हैं। ब्रेन से लेकर के आपके गले में थायराइड, चेस्ट में थाइमस, फिर आपके माशे वाले हिस्से में पेनक्रियाज, जैसे अलग अलग हिस्से यहाँ पर आपके उपस्थित होते हैं। इसके अलावा जब आप बॉडी में प्रजनन की बात करते हो कि किस प्रकार से मेल और फीमेल में जब बात की जाती है, पीढ़ी दर पीढ़ी ऑफस्प्रिंग को बनाया जाता है, तो वहां काम करते हैं नर और मादा में अलग अलग प्रजनन तंत्र, यानी कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो ये आपका कहलाता है प्रजनन की अलग प्रणाली। इसी प्रकार से जब हड्डियों के ढांचे की बात आती है कि अरे मैडम बॉडी में कितनी हड्डियां हैं, दो सौ छह, ठीक है, दो सौ छह। तो ये सब आती हैं आपके स्केलेटल सिस्टम के बारे में। तो आज ये जो हम शाखा पढ़ रहे हैं, देखो आज का ये जो टॉपिक है ना इंट्रोडक्शन, इसमें हम विज्ञान की सारी शाखाओं के बारे में बात कर रहे हैं कि आपके बायोलॉजी में जो आप पढ़ रहे हो ये शाखाएं कौन-कौन सी होती हैं जिससे हम इस बेस को समझ सकें। देखो बेटा, प-, पढ़ाने के लिए ना आपको डायरेक्टली चीज़ें पढ़ाई जा सकती हैं कि चलो चलो कहानी शुरू करते हैं सेल से, तुम्हें पता ही नहीं है कि बायोलॉजी क्या है, इसमें हम क्या पढ़ेंगे, तो कोई मज़ा नहीं है पढ़ने में ऐसे। तो इसीलिए एक एक छोटी से छोटी चीज़ को तुम्हारा यहाँ बेसिक से शुरू करके अंत तक लेके जाया जाएगा, ए टू जेड कंप्लीट तैयारी होगी, लेकिन आप लोगों ने कंसिस्टेंटली अपनी क्लासेस को यहाँ पर कवर करना है। तो ये जो ढांचा देख पा रहे हो दो सौ छह हड्डियों का, ये कहलाता है कंकाल तंत्र, यानी कि आपका स्केलेटल सिस्टम। ठीक है, अगला सिस्टम जो बनता है हमारी बॉडी में वो मांसपेशियों का होता है, जिसे हम कहते हैं हमारी बॉडी का मस्कुलर सिस्टम, कि कैसे हमारी मांसपेशियां अलग-अलग होती हैं और ये यहाँ पर काम कर रही होती हैं। ठीक है भाई, चलो तो ये सारे बॉडी के अलग-अलग मुख्य तंत्रिका तंत्र में और ये जितने भी सिस्टम्स हैं ये सब यहाँ पर काम करते हैं। अब देखिए इसके अलावा हमारे ना विज्ञान में ज़रूरी नहीं है कि जूलॉजी, बॉटनी, माइक्रोबायोलॉजी, हमने तीन शाखा देखी और बॉडी के अलग-अलग सिस्टम्स को समझा।
इसके अलावा भी बहुत सारी शाखाएं आती हैं। आप बात कर रहे हैं कि मैम माइक्रोस्कोप से मैं कुछ देख रहा हूँ, ये छोटे छोटे से जीवाणु मुझे यहाँ पर नजर आ रहे हैं, ये क्या है, ये सब हम किस शाखा के अंदर पढ़ते हैं? तो नाम आता है माइक्रोबायोलॉजी का, जिसके जनक हमने बात करी थी आपके एवीएल साहब के बारे में, एंटोनी वेन ल्यूवेनहॉक साहब के बारे में। यहाँ हम सभी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का अध्ययन करते हैं, यहाँ जितने भी छोटे छोटे से जीव हैं। अच्छा, एक बात अब मुझे जरा जल्दी जल्दी से बताते चलेंगे कि अगर हम इस स्ट्रक्चर को देखें तो ये क्या दिखाई दे रहा है? क्यों भाई, इस रूप को देखें तो ये क्या दिख रहा है हमें यहाँ पर? आप बोलेंगे मैम ये तो कुछ डीएनए जैसा दिखाई दे रहा है। और डीएनए के नाम पे तुम्हें एक चीज याद आती है, वॉटसन और क्रिक। ये मॉडल दिया था वॉटसन और क्रिक साहब ने। ये डीएनए जो है ये आपकी बॉडी के अंदर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में सूचनाओं को ले जाने में मदद करता है, और यही डीएनए की जो शाखा बनती है जिसके अंदर हम डीएनए के बारे में अध्ययन करते हैं उसको हम जेनेटिक्स कहते हैं, कि किस प्रकार से हमारी बॉडी के अंदर पूरी की पूरी बायोकेमिस्ट्री बन रही है, पूरी का पूरा जो आपका संरचना है वो कैसे बन रही है, कौन कौन से अणु और कौन कौन से मॉलिक्यूल्स आपके अलग अलग कार्य कर रहे हैं। तो ये सब चीज़ें कि आपका जो सेल में घटक है इनके कार्य क्या होंगे, इनको हम पढ़ते हैं विज्ञान की बायोकेमिस्ट्री शाखा के अंदर। ठीक है, हाँ जी। देखो भाई साइंस है पूरे 25 नंबर की। अब तुम चाहते हो ईमानदारी से कि मैम 25 नंबर हमारे पूरे पूरे के पूरे सही हो जाएं, तो बस उसी के लिए ये मेहनत जारी है। आपके 25 नंबर की तैयारी बढ़िया तरीके से आपकी होनी चाहिए, नहीं है मैम थोड़ा सा पढ़ लिया और फिर छोड़ दिया, ऐसे काम बिल्कुल भी नहीं चलेगा। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं आपके अगले आते हैं एक शाखा के ऊपर। इसको देख करके मैम क्या समझ में आ रहा होगा, हरियाली बहुत छा रही है, मतलब हम अपने पर्यावरण संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं उनको इस शाखा में पढ़ते हैं जिसका नाम यहाँ पर होता है इकोलॉजी, जिसे हम पर्यावरण संबंधी आपका पारितंत्र के नाम से यहाँ पर जानते हैं, या आप इसको कह सकते हैं आपका पूरा एनवायरनमेंट जो है वो यहाँ पर देखा जाएगा। शाखा का नाम होता है इकोलॉजी, जिसे हिंदी में कहा जाता है पारिस्थितिकी। आपका रिलेशनशिप, भाई देखो आप रह रहे हो ना कहाँ पर, धरती पे, तो धरती पे अकेले आप तो नहीं हो, आपके साथ कुछ जानवर भी हैं, कुछ पेड़ पौधे भी हैं जो जीवित हैं, तो तुम्हारा उनके साथ भी तो एक फर्ज बनता है, या रिलेशनशिप एक ही जगह चलती है, क्यों भाई? तो आपकी रिलेशनशिप यानी कि आपका जो संबंध आपके पेड़ पौधों के साथ है कि आप वहां पर कैसे इंटरेक्ट कर रहे हो, जंतुओं के साथ कैसे इंटरेक्ट कर रहे हो, ये सारी चीजें आती हैं आपके पारिस्थितिकी तंत्र के अंदर यानी कि इकोलॉजी के अंदर। तो याद रखना ये विज्ञान की एक बिल्कुल अलग शाखा है जो आपके इस एएलपी वाले पेपर में बढ़िया वाली पूछी जाती है, यानी कि आपसे सवाल इसके अलग से आते हैं, तो हम इकोलॉजी को भी यहाँ पर क्या करेंगे, कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो ये हो गई आपकी इकोलॉजी। इसी प्रकार से इसी प्रकार से एक शाखा आती है जिसमें हम ये देखते हैं कि आपका विकास कैसे हुआ, कि पहले मानव जो था वो चिंपैंजी गोरिल्ला सा दिख रहा था मैडम, फिर धीरे धीरे करके इवॉल्व होता चला गया और सीधा मानव हमें एक प्रॉपर दिखाई देने लगा। उस मानव को हम जो बात करते हैं कि इसका इवोल्यूशन कैसे हुआ, जिसे आप आज आधुनिक मानव यहाँ पर कहते हो, मॉडर्न मैन कहते हो। देख पा रहे हो मॉडर्न मैन कितना टेक्नोलॉजी के साथ लगा हुआ है। तो भैया इसको इवोल्यूशन नाम की शाखा में पढ़ते हैं, जिसकी खोज करता, जिसके जनक यहाँ पर चार्ल्स डार्विन को कहा जाता है। डार्विन साहब ने इस पूरी शाखा की खोज करी, उन्होंने समझा और जाना कि कैसे मानव का पूरा जो इवोल्यूशन है, जो विकास हुआ है, वो कैसे यहाँ पर देखा गया है। ठीक है, ऑफिशियल पीपरी कह रहे हैं मैम सेल प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होता है? बेटा प्लाज्मा मेम्ब्रेन सेल के ऊपर पढ़ेंगे हम कि कोशिका की एक बाहरी आवरण होता है जिसे हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, प्लाज्मा की झिल्ली जो अर्धपारगम्य झिल्ली कही जाती है। ठीक है, सब पढ़ेंगे अभी, सब कुछ चीजें आपकी आएंगी, सारे टॉपिक्स हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो लगभग ये सारी चीजें हैं और इसी प्रकार से आप लोगों के जो सवाल हैं वो यहाँ पर बन जाते हैं। देखो जैसे एक क्वेश्चन आप लोगों का RPF Constable 2019 में जो पेपर हुआ था उसमें भी पूछा गया था कि टिश्यूज का अध्ययन क्या कहा जाता है, कोशिकाओं का अध्ययन या टिश्यू का अध्ययन, अलग अलग शाखा बनती है तो उसे क्या कहा जाता है। तो यहाँ आपके हिसाब से क्या आंसर होना चाहिए एक बार बताएंगे फटाफट से कि भाई आपके हिसाब से क्या आंसर होना चाहिए। सी लगा रहे हैं हिस्टोलॉजी। हिंदी में तो मैम स्पष्ट शब्दों में हम समझ गए क्या होगा, हिस्टोलॉजी होगा। लेकिन अगर हम बात करें सेल के बारे में तो देखो भाई सेल का अध्ययन कहलाता है साइटोलॉजी, कोशिका का अध्ययन कहलाता है आपका कोशिका विज्ञान, और सेल से मिलकर के जो ऊतक बनते हैं उनका अध्ययन कहलाता है हिस्टो। तो हिस्टो वर्ड से याद रखेंगे क्या हो गया, हिस्टोलॉजी यानी कि ऊतक विज्ञान बन गया। क्लासिफिकेशन क्या है, वर्गीकरण क्या है, तो हमने पढ़ा था कि यहाँ हम सारे वर्गीकरण में टेक्सोनॉमी के बारे में अध्ययन करते हैं कि कैसे कैसे हमने अलग अलग जीवों को वर्गीकृत यहाँ पर किया है। स्पर्मोलॉजी नाम से समझ रहे हो मैम, स्पर्म का अध्ययन यानी कि शुक्राणु का अध्ययन। और ऐसे ही ऑप्थेल्मोलॉजी, तो ऑप्थेल्मो वर्ड आता है आंखों के लिए, तो ये हो गया आपका आंखों का अध्ययन यानी कि आई का अध्ययन। तो इस प्रकार से हम एक एक टॉपिक को यहाँ पर डील करने वाले हैं। ये क्वेश्चन सिंपल है और आपके पूछे भी जाते हैं। अब देखिए अगला एक सवाल आ रहा है, वर्गीकरण की मूल इकाई यहाँ पर क्या है, what is the basic unit of classification, जरा जल्दी से बताओ क्या होगी, जीनस, स्पीशीज, फैमिली या ऑर्डर। आई की स्टडी, हाँ बिल्कुल। पीडीएफ आपको rankers gurukul के टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, आपके इसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बार लिंक है, आप सभी इसको ज्वाइन यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, पूरी क्लासेस जो रहेंगी वो आपकी इसी चैनल पे रहेंगी। और इसी प्रकार से जो इसका टाइम टेबल है, जिसको नहीं पता है मैं वो भी आप लोगों को यहाँ पर एक बार बता दूं कि भाई देखो ये टाइम टेबल है पूरा इस जीएस एक्सप्रेस का। सुबह आठ बजे करंट अफेयर्स से लेकर के नौ बजे आपकी हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स की क्लास होगी, फिर आपकी दस बजे फिजिक्स केमिस्ट्री की क्लास रहेगी, ग्यारह बजे मैं आप लोगों को कवर कराने वाली हूँ बायोलॉजी, आप चल ही रही है सेम टाइम सेम जगह मतलब, और पाँच बजे पॉलिटी ज्योग्राफी और स्टैटिक जी के आपके शिवान सर कवर करा रहे हैं बहुत ही शानदार तरीके से। पूरी टीम आप लोगों के लिए ये जीएस एक्सप्रेस लेकर आ चुकी है।
बारी आपकी है कि आप रेगुलरली क्लास में जुड़ रहे हो या नहीं, ठीक है। तो ये रहा आपका टाइम टेबल, स्क्रीनशॉट ले लेना जो भी लेना चाहता है, एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट क्लिक कर लेना ताकि आप लोगों के पास पूरा टाइम टेबल जो है वो यहाँ पर रहे और आप समय से अपनी क्लासेस को यहाँ पर अटेंड कर पाएँ। तो सवाल हमारा कुछ इस प्रकार से था कि इसकी मूल इकाई क्या है। आंसर बहुत बढ़िया दे रहे हैं, कुछ ए दे रहे हैं, कुछ बी दे रहे हैं। आप देखो समझो, मैंने तुम्हें क्या कहा था कि मैम हम ना पूरे प्लांट्स और एनिमल्स को देख रहे हैं, अब मुझे तुम्हारे घर पहुंचना है तो मैं तुमसे सबसे पहले क्या पूछूंगी, आपका पता। तो आप बताओगे भारत, भारत में उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, झारखंड, उड़ीसा, जहां भी जिस भी राज्य में आप हैं उस राज्य के अंदर आपका शहर कौन सा है, कि आप इस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट में रहते हो, इस पर्टिकुलर शहर में रहते हो, उस शहर की गली कौन सी है। मैम ऐसा ही कुछ ना हमारे जानवरों के साथ हुआ था। देखो जरा इधर, जब हमने वर्गीकरण किया तो हमारे पास बहुत सारे स्पीशीज थे, मतलब सारे जानवर हमने एक साथ रख दिए उठा के, हमने कहा ये पूरा का पूरा जगत क्या है, जंतु जगत बना हुआ है। इन जंतुओं में से हमने क्या करा, कुछ एक जैसी विशेषता वालों को एक संघ बना करके डाल दिया। पक्षियों का अलग कर दिया, मछलियों को अलग कर दिया, जिनके पास रीढ़ की हड्डी है उन्हें अलग कर दिया। हमने क्या करा, हमने उसको और छोटे विभाजन में लेकर आए। तो सबसे पहले एक जगत बनाया था, जगत से छोटा हमने संघ बनाया यानी कि फाइलम बनाया, फाइलम से छोटा हमने और छोटा देखा कि अच्छा कुछ में गुण और अलग अलग से दिख रहे हैं, तो हमने इनका यहाँ पर क्लास बना के तैयार तैयार कर दिया। फिर क्लास से छोटी इकाई बनाई हमने ऑर्डर की, ऑर्डर से छोटी बनाई हमने फैमिली कि भैया इनका कुल क्या होगा, और फिर आता है जीनस, और लास्ट में हम एक पर्टिकुलर स्पीशीज तक पहुंच जाते हैं कि चलो जिस तक हमें पहुंचना था हम वहां पर पहुंच चुके हैं, ठीक है। तो ये पूरी एक वर्गीकरण की इकाई, एक हायरार्की बनी थी कि kingdom, phylum, class, order, family, genus और स्पीशीज। तो शुरुआत कहाँ से हुई, जगत से, और सबसे छोटी इकाई क्या बनी है, स्पीशीज की बनी है। तुम देख रहे हो सबसे ज्यादा मेंबर यहाँ है और सबसे कम एक अकेला जीव मुझे सबसे छोटी इकाई में दिखाई दे रहा है। तो ये कहलाता है आपका बेसिक यूनिट, वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई। इसको याद करने की भी एक ट्रिक है। याद कैसे करेंगे कि घरों में पॉट को साफ रखो, कहते हैं ना घर में साफ सफाई जरूरी है, घर में साफ सफाई बहुत जरूरी है, वरना फैमिली क्या हो जाएगी भाई, बीमार हो जाएगी। सेम चीज मैडम यहाँ याद करनी है कि कीप पॉट्स क्लीन और family get sick. Keep pot clean और फैमिली गेट सिक, ठीक है, बात क्लियर हो रही है। तो कुछ इस प्रकार से आपका ये ट्रिक रहता है कि घरों में पॉट्स को साफ रखो वरना फैमिली बीमार हो जाएगी। वरना और लोगों की बहुत सारी अलग अलग ट्रिक होती हैं, जैसे कि कुछ ये कहते हैं कि कहीं पर चलें कहीं पर चलो, इसको बोलते हैं कि कहीं पर चलो, फैमिली गई श्रीनगर, कि फैमिली तो श्रीनगर चली गई, अब तुम अपने दोस्तों से क्या कह रहे हो कि चलो यार कहीं तो चलते हैं घूमने के लिए। तो आप सबकी अलग अलग ट्रिक हैं, एक ट्रिक ये भी रहेगी, एक दूसरी ट्रिक ये भी है कि कहीं पर चलो, चलो से सी और ओ को हम रिलेट करेंगे कि कहीं पर चलो, फैमिली गई, कहाँ गई, श्रीनगर चली गई भैया घूमने के लिए ठंड में, अब तुम सोचो कि तुम्हें कहाँ चलना है। तो एक ट्रिक ये है, दूसरी कीप पॉट्स क्लीन और फैमिली गेट से कि अलग अलग आपकी जो ट्रिक्स हैं वो यहाँ पर बन जाती हैं। बात क्या है कि हमें ये देखना है सबसे ज़्यादा स्पीशीज़ कहाँ है और सबसे कम स्पीशीज़ यहाँ पर कहाँ होंगी। तो ये कहलाती है बेसिक इकाई वर्गीकरण की, जिसको हम पूरे टेक्सोनॉमी के अंदर पढ़ते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, इस सवाल का उत्तर यहाँ पर हो जाएगा आपकी स्पीशीज। ये सवाल भी आपका पूछा गया था आरआरबी एएलपी 2018 में, क्योंकि मैम पिछले पाँच साल के बाद तो अब पेपर हुआ ही नहीं है, तो हमें पता कैसे चलेगा। तो एक बार एक जल्दी से मुझे थम्सअप का साइन शेयर कर दो कि मैडम हमारी चीज़ें जो हैं वो समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, एक बार फटाफट से बता देना। फिर एक और बढ़िया सी ट्रिक और एक और बढ़िया सा कॉन्सेप्ट यहाँ पर मैं बताने वाली हूँ आपको। तो एक बार जल्दी से एक थम्सअप का साइन शेयर कर दो कि मैम यहाँ तक की चीज़ें हमारी क्लियर हैं, और जो कह रहे हैं मैम संडे को क्लास चलेगी या नहीं चलेगी। देखिए पूरा का पूरा जो भी टाइम टेबल आपको शो किया था सुबह आठ बजे से लेकर शाम के पाँच बजे तक, ये क्लासेज आपकी मंडे से लेकर के सैटरडे तक होने वाली हैं। स्पेशल सेशंस आप लोग के लिए अगर रहेंगे तो वो संडे वाले दिन रहेंगे, वो आपको इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी, ठीक है, वो इन्फॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पर दे दी जाएगी। तो चलिए अब कुछ और छोटी-छोटी बातें कर लेते हैं जिनके बारे में हम ये देखते हैं कि मैम विज्ञान में आपके मन में जो कंफ्यूजन रहते हैं, मतलब बेसिक्स तो हम समझेंगे ही समझेंगे। अब आप लोगों का कल जो क्लास चलेगा उसमें हम सेल के बारे में बेसिक से पढ़ेंगे कि कोशिका क्या है और कैसे हम उसकी शुरुआत यहाँ पर देखेंगे। अभी ये जानते हैं कि जो अलग-अलग बॉडी के पार्ट्स है कि मैम कौन सी ट्रिक लगा करके मैं उन्हें यहाँ पर याद कर सकता हूँ, ठीक है। पहले कुछ सवालों को लगा लेते हैं, फिर उसके बाद करते हैं शुरू। चलो भाई लगाओ पहला क्वेश्चन कि फादर ऑफ बायोलॉजी किसे कहा जाता है, जल्दी से। मैम आपकी कोई ये क्लासेस यूट्यूब पर फ्री है, फिर से मैं बता दूं पूरी तरह से, और सुबह ग्यारह बजे का ये टाइम आपका बायोलॉजी का रहने वाला है। तो सभी का जो सिलेक्शन है वो सुनिश्चित होना चाहिए। अगर आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं तो भैया ये वादा आप लोगों ने कर रहे हैं कि मैम हम अपनी तैयारी से पीछे नहीं हटेंगे, एक छोटी सी भी गलती करना हम पसंद नहीं करेंगे। पच्चीस सवाल तो बहुत होते हैं, हम तो एक नंबर की भी गलती बर्दाश्त नहीं करेंगे, ठीक है। ए आंसर आ रहा है, चलो ए ऑप्शन यानी कि आपका अरस्तु साहब को ही कहा जाता है फादर ऑफ बायोलॉजी के बारे में। अगर आपसे पूछ ले बॉटनी का जनक कौन है, यानी कि आपके पादप विज्ञान का जनक कौन है, देखो अभी पढ़ाया था अरस्तु, थियोफ्रास्टस, डार्विन या लीनियस, जल्दी से एक बार आंसर कर दो। 2018 में, हाँ पहले ही पेपर जो हुआ था वो आपका एनटीपीसी, वो इसका ग्रुप डी की भी अगर हम बात करें तो ये सब आपके पेपर जो हुए थे वो 2018 में हुए थे एएलपी की, क्योंकि पाँच साल से अभी रिसेंट कोई वैकेंसी नहीं आई है। स्टेटमेंट आते हैं कि ढाई लाख पद खाली हैं, लेकिन उन पे भर्ती क्यों नहीं हो रही है इसका जवाब नहीं है। लेकिन इस वर्ष पूरी संभावना है, खासतौर पे अभी आपके जनवरी के महीने में, कि आप लोगों के पास ये RPF Constable और एसआई के ढाई हज़ार पदों पर आपकी जो वैकेंसी है वो आपको जल्द ही नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। मगर इस इंतजार में मत रहना कि मैम आएगा तब पढ़ूंगा, तब पढ़ाई शुरू करूंगा, है ना। सी ऑप्शन आ रहा है Theophrastus is the right answer. इन्होंने ही क्या करा था, पादप विज्ञान का जनक इन्हें कहा जाता है, इन्होंने पूरी स्टडी जो है वो यहाँ पर करी थी। अगला है हिस्टोरिया एनिमेलियम की किताब किसने लिखी थी, जल्दी से बताएंगे। एरिस्टोटल, हिप्पोक्रेट्स, एडवर्ड जेनर या थियोफ्रेस्टस। चलो भाई, मैथ्स और रीजनिंग के लिए भी चीजें आप लोगों को बता दी जाएंगी। अभी फिलहाल जीएस एक्सप्रेस में सवार हो जाओ और जीएस एक्सप्रेस में अपनी जीएस निपटा लो, क्योंकि ये पचास नंबर तुम्हारे छूटने नहीं चाहिए, है ना। मैथ्स और रीजनिंग तो तुम कर ही रहे हो, लेकिन जीएस से सबसे बड़ा डर रहता है बच्चों के मन में कि मैम जीएस कैसे करेंगे। तो इस जीएस का ही डर दूर करने के लिए कि मैं आपसे आज भी कह रही हूँ कि एक महीने बाद बताना कि डर रहा या नहीं रहा, ये चीज़ आप लोगों से यहीं आकर के फिर से पूछूंगी, तो इसीलिए बेसिक से शुरुआत करेंगे। ऑप्शन नंबर ए दे रहे हैं अरस्तु साहब, इन्होंने लिखी थी आपके जानवरों का इतिहास, हिस्टोरिया एनिमेलियम। ट्रिक बताया था ना, हिस्ट्री ऑफ एनिमल्स, एनिमल्स यानी कि जंतुओं का पूरा इतिहास इन्होंने यहाँ पर दिया था। अगला कह रहा है ऐसी विज्ञान की शाखा बताइए जो आपकी त्वचा से संबंधित हो। अब देखो त्वचा की बात आई है तो तुम जब भी किसी त्वचा वाले डॉक्टर के पास जाते हो उसको क्या कहते हो, डर्मेटोलॉजिस्ट कहते हो। डर्मा यानी कि स्किन से संबंधित। आप अगर बात करेंगे मॉर्फोलॉजी के बारे में, मैं अगर आपको देख करके बोलूं कि भाई देखो तुम्हारे ना दो हाथ हैं, दो पैर हैं, बढ़िया तुमने एक शर्ट पहनी है, कपड़े पहने हुए हैं, कोट पहना हुआ है, मतलब मैं आपको देख करके बता रही हूँ कि आपका बाहरी स्ट्रक्चर क्या है, आकृति क्या है, तो उसको हम कहते हैं मॉर्फोलॉजी, आकृति विज्ञान। तो ये आपका एक्सटर्नल स्ट्रक्चर से संबंधित है कि बाहरी चीजों को देख करके मैंने बता दिया। फिर मैंने कहा नहीं नहीं, बॉडी में देखना है मेरे को कि बॉडी में इसके लिवर भी है, आपका लाल रंग का खून दिखाई दे रहा है, अमाशय भी है, आपका दिल भी है, तो सब कुछ अंदर से देख लिया, उसको कहते हैं एनाटॉमी, जहां हम एक्चुअली बॉडी के आंतरिक अध्ययन को करते हैं। एनाटॉमी से याद रखना आंतरिक अध्ययन कि अंदर शरीर में क्या चल रहा है। फिर आती है फिजियोलॉजी। अब तुमने बाहर से भी देख लिया, अंदर से भी देख लिया, अब ये तो देखो कि इस अमाशय में काम क्या हो रहा है, तो उसका क्रिया क्या होगी यहाँ पर, तो उसे कहते हैं क्रिया विज्ञान, फिजियोलॉजी के नाम से उसको जाना जाता है। तो ये तीन जो शाखाएं हैं ना, ये बिल्कुल अलग शाखाएं आपकी बन जाती हैं। लेकिन अगर बात करी जाएगी डर्मेटोलॉजी के बारे में, तो ये क्या है, डर्मा वर्ड आता है आपकी त्वचा के लिए। तो हिंदी में तो मैडम देखो हमने त्वचा विज्ञान देख के पढ़ लिया, समझ लिया, लेकिन जब बात इंग्लिश की आती है तो वहां ये शब्द आपको करते हैं कंफ्यूज। तो इसीलिए आप क्या करेंगे, आप ना एक जल्दी से चार्ट बना लेंगे कि अगर कहीं पर भी ये वर्ड दिख जाए तो समझ जाना किससे संबंधित दिखाई दे रहा है। त्वचा के लिए वर्ड आता है आपका डर्मा। ऐसे ही अगर बात हार्ट की आती है तो कार्डियक वर्ड आता है हृदय के लिए, आपके हृदय से संबंधित। इसके अध्ययन, जैसे हार्ट के अध्ययन की बात करते हैं तो उसे हम कार्डियोलॉजी का नाम देते हैं। ऐसे ही आपके पल्मो वर्ड जो आता है वो आता है आपके लंग्स यानी कि फेफड़ों से संबंधित।
ठीक है। अगर हिपैटिक वर्ड की बात करें तो हिपैटिक शब्द आता है तुम्हारे लिवर के लिए, यकृत के लिए। अगर कहीं गैस्ट्रो वर्ड दिख रहा है तो समझ जाना आपके अमाशय की बात हो रही है, यानी कि स्टमक के बारे में बात हो रही है। और देखिए ये ट्रिक्स ना एक दो जगह नहीं मैम, पूरी बायोलॉजी में कहीं पर भी दिख जाए हम तुरंत रिलेट कर सकते हैं कि ये चीज़ें किससे, किस ऑर्गन से संबंधित आपको दिखाई दे रही हैं। और चीज़ें क्लियर हो रही हैं तो भाई सेशन को पहुंचा देना, जल्दी से एक बार शेयर करके आ जाना और सेशन को लाइक कर देना। सिर्फ ये आप लोगों से यहाँ पर रहेगा कि आप लगातार अपने इस पूरे अच्छे से नोट्स को बनाते रहें और अपनी तैयारी को यहाँ पर करते रहें, ठीक है। ये सिंपल बेसिक आपकी कुछ ट्रिक्स हैं, इनको लिख लेना। गैस्ट्रो हो गया, ऐसी एंट्रिक वर्ड अगर कहीं आ रहा है, आता है आंतों के लिए, इंटेस्टाइन के लिए। कहीं न्यूरो शब्द दिखाई दे जाए तो न्यूरो किससे संबंधित है? आपके ब्रेन से, आपके मस्तिष्क से। ऐसे ही एक वर्ड लिखना जिसे हम कहते हैं रीनल, रीनल या नेफ्रो, ये दोनों आते हैं किडनी के लिए, आपके वृक्क से संबंधित। आंखों की बात करेगा, आई के लिए वर्ड आता है आपका ऑप्थेल्मो, और दांतों के लिए लिखते हैं ओडोंट, ओडोंटो वर्ड आता है टीथ के लिए। इसके अध्ययन को डर्मेटोलॉजी, ऐसे ही कार्डियोलॉजी, पल्मोनोलॉजी लंग्स के अध्ययन को यकृत के लिए हिपैटोलॉजी नाम बन जाता है। गैस्ट्रोलॉजी अमाशय के अध्ययन को कहते हैं, पीछे लॉजी वर्ड लगाना है। एंटर, एंटेरोलॉजी, न्यूरोलॉजी, नेफ्रोलॉजी, ये आपके सभी अध्ययन के समस्याएं जो हैं वो यहाँ पर आपकी क्लियर हो जाती हैं। आई के लिए ऑप्थेल्मोलॉजी, दांत के लिए ओडोंटोलॉजी। तो भाई ऐसे शब्द जो हैं वो आपके बॉडी से संबंधित छोटी छोटी सी ट्रिक्स हैं जो आपको यहाँ पर क्या करने वाली है, मदद करने वाली है। ऑन्कोलॉजी बेटा जो पूछ रहे हो, ऑन्कोलॉजी जो होता है वो आपके कैंसर के अध्ययन को कहा जाता है, ठीक है, कैंसर का अध्ययन, कैंसर के लिए वर्ड आता है ऑनको। ऑनको मतलब जो आपका कैंसर के सेल्स होते हैं उनको ऑन्कोजन यहाँ पर कहा जाता है। तो ये कुछ छोटे छोटे से वर्ड्स हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में आप लोग के लिखे हुए हैं यहाँ पर, ये इन पर्टिकुलर ऑर्गन से संबंधित दिखाई देते हैं। एक बार फटाफट से ऐसी जैसे हड्डियों के लिए पूछ रहे हैं तो ऑस्टियो आ जाता है, ठीक है, बोन्स के लिए यानी हड्डियों के लिए। आर्थ्रो वर्ड लिखा मिल जाए जोड़ों के लिए। और पूरी बायोलॉजी जब आप पढ़ोगे तब अपने आप आप अपने आंसर को लगाओगे कि अच्छा मैडम आर्थ्रोलॉजी आ रहा है, जोड़ों का अध्ययन है, ऑस्टियोलॉजी आ रहा है, हड्डियों का अध्ययन है। तो ये सिंपल सिंपल से फैक्ट्स हैं आपके जो आपके मैम ये आपकी कौन सी क्लास है? उमेश शर्मा जी आज पहली क्लास है और आज से ही आपके जो सेशन है, जो सीरीज़ है जिसे हम जीएस एक्सप्रेस कह रहे हैं, ये आपकी शुरू हुई है। तो आप लोग आज से अपनी लगातार क्लासेस को मेरे साथ जुड़ करके यहाँ कर सकते हैं रोज़ सुबह सेम टाइम ग्यारह बजे। और मुझे एक बार फटाफट से बताओ यहाँ तक कोई समस्या, कोई परेशानी, एक स्क्रीनशॉट ले लो, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पेज रहेगा आपके आने वाले फर्दर क्लासेस के लिए। चलो अब जो कह रहे हैं मैम बायोलॉजी को पढ़ने में ना मन नहीं लगता है, देखो यार मोटिवेशन जो होता है ना बाहर से नहीं आता। तुम चाहते हो, तुम देख रहे हो पिछले पाँच साल से बेरोजगारी का हाल कि मतलब मैम चाह कर के भी मेहनत करने के बाद भी हमें क्या नहीं मिल रही, एक सरकारी नौकरी नहीं मिल रही। और उसके लिए भी अगर तुम्हें ये लग रहा है कि मैम हमें बाहर से किसी मोटिवेशन की ज़रूरत है जो आकर हमें कहे कि पढ़ लो, तो बेटा तुम तैयारी छोड़ दो, बिल्कुल छोड़ दो तैयारी, क्योंकि तैयारी के लिए कभी भी वो कोने में बैठा हुआ इंसान जो चुपचाप पढ़ता है ना, उसे किसी के कहने की ज़रूरत नहीं होती, उसे सिर्फ अंदर से एक आग, एक जुनून चाहिए होता है कि हाँ मुझे अपने माँ बाप का सपना पूरा करना है। वो घर में बैठे मेरे बूढ़े माँ बाप अगर इंतज़ार कर रहे हैं, इस सपने में, इस आस में बैठे हैं कि मेरा लड़का नौकरी लेकर के आएगा, तैयारी कर रहा है वहाँ बैठ के, तो इससे बड़ा कोई और मोटिवेशन नहीं है। अगर तुम उनकी नहीं सोच सकते तो फिर शायद तुम तैयारी ना ही करो, क्योंकि आपको बाहर से किस सोर्स की ज़रूरत है भाई, तुम्हारे अंदर वो आग लगी होनी चाहिए कि पाँच साल से मैं खाली बैठा हूँ, क्या करना है, मुझे नौकरी चाहिए यहाँ पर। तो इन सभी चीज़ों का फ़ायदा आप उठाइए, आपके लिए रेगुलरली सब कुछ फ्री है। ये पूरा कंटेंट इसी प्रकार से आप लोगों के लिए डेली रहने वाला है आपके rankers gurukul यूट्यूब चैनल पर, और कुछ इसी तरह से आपकी जो क्लासेस हैं वो यहाँ पर चलने वाली हैं। एक सवाल है आपका, किसने बैक्टीरिया की खोज करी थी? जल्दी से एक बार लगा दो, उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हैं, एक बार फटाफट से बताएंगे बैक्टीरिया की खोज यहाँ पर किसने करी थी। पीडीएफ आपके rankers gurukul के टेलीग्राम चैनल पे अपलोड हो जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जल्दी से कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना कि जब यूट्यूब पर हम लाइव आए तो आपको भी इन्फॉर्मेशन मिल जाए कि मैडम आप तो लाइव आ चुकी हैं, हम भी जल्दी से अपनी क्लास को शुरू कर लें। ठीक है, option number A Antonie van Leeuwenhoek is the right answer. इन्होंने ही सबसे पहली बार जीवाणु की खोज यहाँ पर करी थी। कहाँ करी थी? तालाब के पानी में। किसमें करी थी? तालाब के पानी में इन्होंने यहाँ पर सबसे पहली बार करी थी। अच्छा, इसी के साथ आपसे कह रहा है कि जल्दी से बताओ एक बार, हेरिडिटी और वेरिएशन का जो अध्ययन है वो किसको कहा जाता है? करो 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 फटाफट से। मैम बेसिक से पढ़ाएं। हाँ, भीमसेन यादव आज जो पढ़ा है ना, इससे ज्यादा बेसिक शायद तुम्हें पूरी बायोलॉजी में कहीं भी नहीं मिलने वाला है। आज जो तुमने पढ़ा है भैया, इससे ज्यादा बेसिक कुछ भी नहीं है। तो ये मत सोचना मैम इससे भी कुछ बेसिक होगा क्या। कल भी जो हम शुरू करेंगे वो बिल्कुल बेसिक से बढ़ेंगे, एकदम शुरू से ए से लेकर जेड तक पूरी बायोलॉजी का आपका स्टडी जो है वो कराया जाएगा। रिकॉर्डेड क्लासेस ऐप पर नहीं मिलेंगी, यूट्यूब पर मिलेंगी, इसी चैनल पर मिलेंगी, आप लोगों को प्लेलिस्ट अलग से बना दी जाएगी। आंसर बहुत ही शानदार आ रहा है, इसे हम जेनेटिक्स कहते हैं, आनुवांशिकी के जनक कहा जाता है, जो आनुवांशिकता और भिन्नता से संबंधित होता है। हम कहते हैं ना, कि मैम मेरा भाई बहन जितने भी हैं सब कुछ कुछ हद तक अलग हैं, लेकिन हमारे अंदर कुछ गुण, कुछ फीचर्स माँ बाप से मिलते हैं। जैसे हमारे मम्मी है, उनकी जैसी आवाज़ होगी, हाइट होगी, फेस कट होगा, कुछ ना कुछ तो मिल रहा है ना। वो सब चीज़ें आपके इस आनुवांशिकी की वजह से दिखाई देती हैं कि कुछ जीन्स, कुछ डीएनए के अंदर बैठे हुए आपके आनुवांशिक पदार्थ होंगे जो कि आपके बॉडी में एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में आ रहे होंगे। क्लियर है कहानी? बाकी हिस्टोलॉजी ऊतक विज्ञान है, साइटोलॉजी कोशिका विज्ञान है, एवोल्यूशन आपका विकास से संबंधित है, विकासवाद जीव विज्ञान इसको यहाँ पर कहा जाता है। अगला सवाल आपसे पूछा गया है यहाँ पर कि what is the name of a group of similar cells performing a specific function. एक जैसी कोशिकाओं के समूह को जो एक ही समान काम कर रहा है उसको आप किस नाम से जानते हैं? टिश्यू, ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम या सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन। करो आंसर। पहले सेल पढ़ेंगे उसके बाद टिश्यू पढ़ेंगे, ठीक है। ए और डी आंसर लगा रहे हैं। देखो भाई टिश्यू कहा जाता है इसको, है ना, कोशिकाओं का संगठन नहीं होगा अगर हम ये कह रहे हैं। मैंने कहा मेरे पास एक छोटी सी सेल है, ठीक है मैम आपने कहा ये सेल है, ये सेल मिलती है बहुत सारे अपने जैसी कोशिकाओं के साथ और मिलकर के जो समूह बना रही है इस समूह को मैं क्या कहूंगी, टिश्यू कहूंगी। इन सब का काम भी सेम होगा, इसी को कहते हैं ऊतक यानी कि टिश्यू, ठीक है। और यही टिश्यू आगे जाकर के मिलेगा तो अलग-अलग ऑर्गन्स को बनाएगा। वो ऑर्गन्स अपने जैसे काम करने वाले ऑर्गन सिस्टम्स को यहाँ पर बनाते हैं और फिर बनता है पूरा मानव का शरीर जिसको यहाँ पर कहा जाता है। अगला अगला सवाल है, जीव विज्ञान की वो शाखा बतानी है जिसमें जीवित और उनके पर्यावरण के बीच में जो संबंध है उसको हम यहाँ पर पढ़ते हैं। बिल्कुल उमेश शर्मा जी ले सकते हैं। अब जो आपसे कहा है कि मैम हमारा आ, क्या है यहाँ पर रिलेशनशिप किसके बीच में, आपके जितने भी जीवित जीव हैं और आपका पर्यावरण, कि ये कैसे काम कर रहा है और हम यहाँ पर क्या काम कर रहे हैं, कि हम बैठ करके वातावरण को गंदा कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं, पल्यूट कर रहे हैं, तो ये भी आपका रिलेशनशिप खराब ही कर रहा है एक तरीके से। इस शाखा को हम इकोलॉजी के नाम से जानते हैं, तो इसे कहते हैं आपका पर्यावरण या पारिस्थितिकी के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। एनवायरनमेंट के अध्ययन को हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, देख रहे हैं। इसी प्रकार से अब अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई एक सवाल बता दो, नेफ्रॉन जो है ये आपके मानव के शरीर में किस पर्टिकुलर सिस्टम से संबंधित है? ये सवाल भी आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो एक बार फटाफट से आंसर लगाएंगे कि क्या इसका सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा, क्या इसका सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा। चलो बहुत ही बढ़िया, बहुत बढ़िया भाई, बी ऑप्शन लगा रहे हैं, एक्सक्रीटरी सिस्टम। कैसे याद किया मैम? उत्सर्जन तंत्र है ये। उत्सर्जन तंत्र में हम क्या पढ़ते हैं, हमारी किडनी को। और अभी बताया था आपको, एक शब्द लिखवाया था कि अगर कहीं वर्ड आ रहा है नेफ्रो तो किडनी से संबंधित है, नेफ्रोलॉजी, नेफ्रॉन्स, न्यूरॉन आता तो ये आपके ब्रेन से संबंधित होता। तो ये वर्ड्स के थ्रू हमने क्या करा, यहाँ पर चीजों को रिलेट करना शुरू किया। ये कहलाता है आपका उत्सर्जी तंत्र, जिसमें नेफ्रॉन नामक हिस्सा आपकी सबसे छोटी इकाई है किसकी, आपके किडनी की। और किडनी कितनी होती है, दो किडनी आपकी इस प्रकार से उपस्थित होती है, दो किडनी हमारी बॉडी में पाई जाती है।
क्लियर है? तो कुछ इस प्रकार से आप लोगों की जो तैयारी है वो यहाँ पर रहने वाली है। टाइमिंग आप लोगों को बता दिया गया है। अब इसी के साथ कल जो आपका टॉपिक रहेगा उसमें हम कोशिका से शुरुआत करेंगे, सेल से शुरुआत करेंगे कि क्या है सेल और कैसे हम इसको यहाँ पर पढ़ सकते हैं। और ये बात आप लोग के और अपने बीच में, भाई देखो बाकी दुनिया से कोई मतलब नहीं है, बस इतना काम करना है मैम, जो जैसी तैयारी कर रहा है करने दो, तुम अपनी एक सीट पे भरोसा रखो। इस बार वैकेंसी चाहे तुम्हें ढाई हज़ार देखने को मिले या तेरह हज़ार देखने को मिले, संभावित है कि बढ़ जाएंगी ये वैकेंसी। ढाई हज़ार तो बहुत कम है, आनी चाहिए ज़्यादा अगर हम rpf की बात कर रहे हैं तो। अगर ये वैकेंसी बढ़कर आती है तो भी फ़ायदा है, और अगर आ रही है तो तुम अपने आप को इतना मजबूत बना लो कि मैम फिर मुझे ना किसी और की शक्ल ना देखनी पड़े कि भाई तेरी तैयारी कैसी है, मुझे अपनी पे भरोसा है, मैं अपनी तैयारी बढ़िया तरीके से करूंगा। तो आज मुझे एक ये वादा ज़रूर कर देना, कमेंट सेक्शन में क्लास खत्म होने के बाद ज़रूर बता देना कि मैम हम डेली अपने इस रेलवे की सीरीज़ को फॉलो करने वाले हैं। कितने बजे? रोज़ सुबह ग्यारह बजे, बाकी सुबह आठ बजे से क्लासेस चलेंगी, शाम के पाँच आपके छः बजे तक। तो आपने लगातार अपने इस टाइमिंग को फॉलो करके बढ़िया से अपनी क्लास जो है वो यहाँ पर अटेंड करनी है। और रही बात सिलेबस की, पूरा सिलेबस इसी चैनल पे इसी टाइम डेली तुम्हें मैडम यहीं मिलेंगी यूट्यूब पर पूरी तरह से फ्री। क्लियर? चलिए तो मुलाकात करेंगे आप लोगों से कल सेम टाइम सेम जगह सुबह ग्यारह बजे। इसके अलावा ये टाइम टेबल रहा आपका जिसमें हम करने वाले हैं आपके पूरी तैयारी को। और इस क्वेश्चन का आंसर मुझे होमवर्क में बता देना ऑफलाइन कमेंट करके। कह रहा है एल्वियोलाई जो होते हैं ना, ये बॉडी के किस सिस्टम से संबंधित होते हैं, जिन्हें हम एल्वियोलाई कहते हैं, ये आपके किस सिस्टम से संबंधित होते हैं। खैर इसकी चर्चा करेंगे कल के सेशन में। तब तक के लिए ये आपका रहा होमवर्क क्वेश्चन जो आप लोग मुझे ऑफलाइन कमेंट करके यहाँ पर जल्दी से बताने वाले हो। और इसी के साथ ये है आपका टाइम टेबल, ठीक है। सो फॉलो ज़रूर करें और क्लास कैसी लगी है मुझे ऑफलाइन कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। Have a very good day, thank you so much.